हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel J R tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट का वन शॉट रिवीजन वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे टेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस वन सब्जेक्ट का एक और वन शॉट रिवीजन वीडियोस लेकर आ गए हैं। और आज का जो चैप्टर है दोस्तों वो है chapter number three, chemical reactions and equations. जी हाँ दोस्तों, आज ये वीडियो में आप एक ही कंटिन्यूस वीडियो में आप पूरा का पूरा चैप्टर स्टडी करोगे जिसका नाम है केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशंस। पूरा वन शॉट कराने वाले हैं, एक एक टॉपिक को बारीकी से एक्सप्लेन करेंगे, उसका कंसेप्चुअल नॉलेज को फिर से आपको बताएंगे। एंड आप हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस भी अगर आप देखे होंगे तो आपको और अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। यानी कि अगर आप हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस पहले जो हमने बना के रखे हुए हैं, अपलोड किए हुए हैं पूरा सिलेबस का, उसको भी अगर आप देख लो और ये भी देख लो, दोनों मिला के अगर देख लोगे दोस्तों, ट्रस्ट मी दोस्तों, ट्रस्ट मी, ये जो टाइम है ना, इतने टाइम में सिर्फ इतना कर लो, आप बहुत ही अच्छी तरीके से मार्क्स स्कोर कर सकते हो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में। पूरा आपका चैप्टर कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये चैप्टर की भी शुरुआत करेंगे, बहुत ही बेहतरीन चैप्टर है, थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है, लेकिन बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें हैं जो आपको नया नया पता चलेगा, टेंशन मत लेना, बहुत अच्छी तरह पढ़ेंगे। तो वन बाय वन हम लोग टॉपिक वाइज जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एक्सप्लेन करते हैं कि केमिकल रिएक्शन, ये जो इक्वेशन है ये चैप्टर में है क्या। तो सबसे पहले हम बात करें केमिकल रिएक्शन की, ठीक है। केमिकल रिएक्शन की बात करें, जैसे कि आपको पता है केमिकल रिएक्शंस को स्टार्ट करने के पहले आपको दो चीज समझना पड़ेगा। जैसे कि हम एक चीज जानते हैं दोस्तों कि हमारा जो भी एटमॉस्फेयर होता है उसमें जो भी चीजें होती है, ठीक है ना, उसके अंदर कहीं ना कहीं कुछ चेंजेस होता है। जैसे कि चेंजेस हम लोग कंसीडर करते हैं, generally there are two types of changes. पहला जो टाइप जो चेंजेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं फिजिकल चेंज। एक होता है हमारा फिजिकल चेंज, ठीक है, और दूसरा जो टाइप का चेंज होता है उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों केमिकल चेंज। ये आपने बहुत पहले भी पढ़ा होगा, सेवेंथ या फिर एट्थ नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर आपने पढ़ा होगा। फिजिकल चेंज मतलब क्या होता है, अगर कोई चीज बाहर से आपको चेंज होता हुआ नजर आ रहा है, जैसे कि आप एग्जांपल के तौर पे अगर देख लो, ठीक है, कि आ, कोई एक बच्चा होता है अचानक से बहुत ज्यादा मोटा हो जाता है, कोई पतला सा बच्चा है अचानक से बहुत ज्यादा मोटा हो गया, तो आप क्या बोलोगे कि वो बच्चा पहले पतला था अभी मोटा हो गया, मतलब उसके अंदर क्या आ गया, फिजिकली चेंजेस आ गया। मतलब बाहर से देखने में आपको जो भी चेंजेस महसूस हो रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिजिकल चेंजेस बोलते हैं। वही अगर हम केमिकल चेंजेस की बात करें, अगर वो केमिकल कंपोजिशन ही उसके अंदर का जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वही चेंज हो रहा है तो उसको हम लोग केमिकल रिएक्शन बोलेंगे। अब फिजिकल चेंज में और भी एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, जैसे कि मैंगो है दोस्तों, मैंगो, ठीक है ना, पहले पहले जो मैंगो कच्चा रहता है तो वो ग्रीन कलर का होता है, लेकिन जैसे ही मैंगो थोड़ा पक जाता है तो वो थोड़ा सा येलो कलर का या फिर ऑरेंज कलर का थोड़ा हो जाता है, करेक्ट है। यानी कि क्या हो गया, बाहर से देखने में चेंज हो रहा है, मतलब फिजिकल चेंज हुआ। वही अगर मैं केमिकल रिएक्शन का एग्जांपल अगर मैं दे दूं, ठीक है ना, सबसे पहले मेरे पास कार्बन था, अब मैंने उसके साथ जोड़ दिया ऑक्सीजन को, तो ये क्या बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। मतलब पहले कार्बन था, मतलब कुछ और था, पहले ऑक्सीजन था, मैंने मतलब कुछ और था, अब ये दोनों जब मिल जाएँगे तो एक नया चीज बन गया और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये कार्बन और ऑक्सीजन दोनों से ही अलग है, मतलब कुछ नया ही कॉन्स्टिट्यूएंट तैयार हुए, कुछ नया ही रिएक्शन करके एक प्रोडक्ट तैयार हो गया, तो उस चीज को हम लोग क्या बोलेंगे, ओवरऑल केमिकल रिएक्शन बोलेंगे, ठीक है। तो फटाफट से जाएँगे क्योंकि देखो ये रिविजन है, आप एक चीज समझ लो कि रेगुलर लेक्चर वीडियोस में हम और ज्यादा डीप में एक्सप्लेन कर चुके हैं। हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस हमने जो सिलेबस कंप्लीट करके रखा हुआ है, प्लेलिस्ट में जाओगे तो हर चैप्टर्स के वीडियोस आपको मिल जाएँगे, हर लेक्चर लेक्चर मिल जाएगा। लेकिन वन शॉट रिवीजन वीडियो क्या होता है, एक रिवीजन की तरह होता है, हम इसको थोड़ा फास्ट भी लेके जाते हैं ताकि आपका ये पूरा एक ही तरीके से, एक ही झटके में, एक ही शॉट में आपका ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं केमिकल रिएक्शंस आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी से रिलेटेड हमारा एक टॉपिक है जिसका नाम है केमिकल इक्वेशंस, इसको भी देखते हैं ये क्या होता है, ठीक है। इसको रफ करता हूं सबसे पहले, और जो भी इंपॉर्टेंट आपको पॉइंट्स नजर आएँगे दोस्तों उसको आप स्क्रीनशॉट लेते जाना, ठीक है। मैं आपको टाइम दूँगा स्क्रीनशॉट लेने का, आपको लग रहा है कि ये इंपॉर्टेंट है तो आप फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो और बाद में उसको नोटबुक में नोट डाउन कर लेना हमारे वीडियो खत्म होने के बाद। ये बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि अगर आप खुद का नोट्स बनाओगे, हमारे जो भी चीज हम लिखाते हैं, जो भी चीज बोलते हैं उसका नोट्स बना के चलोगे तो आपको बहुत हेल्प हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं इसको मिटा रहा हूं, अब हम जाएंगे हमारे अगले टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है केमिकल इक्वेशन, ठीक है। ध्यान से देखते रहना आप लोग। चलो आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो हमारा दूसरा टॉपिक है दोस्तों केमिकल इक्वेशन, ठीक है। केमिकल इक्वेशंस का मतलब क्या होता है इसको हम समझते हैं। देखो केमिकल इक्वेशन एक ऐसा टाइप का इक्वेशन है, ठीक है, जिसमें हम लोग अगर कंसीडर करें कि कोई भी एक एलिमेंट ले लो, सबसे पहले कोई भी एक एलिमेंट ले लो, ठीक है, जैसे कि मैंने ले लिया हाइड्रोजन, ठीक है। अब, अब मैं क्या कर रहा हूं, उसमें कोई भी एक और एलिमेंट को प्लस कर रहा हूं, समझ लो ऑक्सीजन, ठीक है। हमें क्या मिल रहा है, तो अगर मैंने हाइड्रोजन को ऑक्सीजन के साथ प्लस किया तो हमें क्या मिलता है, वाटर। हमें क्या मिलता है, वाटर मिलता है। मतलब ये क्या लिखा मैंने, ये एक केमिकल इक्वेशन लिखा। तो अगर मैं इस तरीके से वर्ड्स में लिखता हूं तो इसको हम लोग बोलते हैं वर्ड इक्वेशन। क्या बोलते हैं दोस्तों, वर्ड इक्वेशन। यानी कि अगर मैं कोई भी केमिकल इक्वेशन को वर्ड्स के फॉर्म में लिखूं, यानी जैसे हम लोग सेंटेंस लिखते हैं, वर्ड्स लिखते हैं, उसके फॉर्म में अगर हम लिखे दोस्तों तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं वर्ड इक्वेशन। लेकिन अगर यही चीज को मैं सिस्टमैटिक तरीके से लिखूं, जैसे कि आप देख सकते हो हाइड्रोजन को हम लोग लिखते हैं H2 से, ऑक्सीजन को हम लोग लिखते हैं O, तो H2 plus O will be get H2O, पानी हो गया ना, ठीक है, H2O मतलब वाटर हो गया। तो ये जो मैंने लिखा है इस चीज को हम लोग बोलेंगे दोस्तों केमिकल इक्वेशन, ठीक है, केमिकल इक्वेशन, या फिर हम लोग इसको केमिकल रिएक्शन बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर इसको एक बहुत बेहतरीन तरीके से बोलेंगे कि ये जो हमने लिखा है वो क्या लिखा है, केमिकल फॉर्मूला लिखा है। क्या लिखा है इसका, केमिकल फॉर्मूला। ये इसका फॉर्मूला है। जैसे कि आपको कोई पूछता है कि write down the formula for water, आपको कोई पूछेगा कि write down the formula for water, तो आप क्या लिखोगे, H2O। Write down the formula for sodium chloride, तो क्या लिखोगे, सोडियम क्लोराइड। तो सोडियम क्लोराइड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है दोस्तों NaCl। तो इसको हम लोग फॉर्मूला बोलते हैं। तो मतलब ये आपने जो पहला जो ये लिखा, ये वर्ड के फॉर्म में लिखा, जैसे वर्ड प्रॉब्लम्स होते हैं हमारे मैथ्स में, वैसे ये वर्ड इक्वेशन है और ये आपका केमिकल फॉर्मूला है या फिर केमिकल इक्वेशन या फिर केमिकल रिएक्शन हम लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं एक बेहतरीन एग्जाम्पल की तरफ। ये तो मैंने बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल कंसीडर किया है, बहुत ही साधारण सा एग्जाम्पल है, ये आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा, लेकिन जनरली आपके कुछ इंपॉर्टेंट, अ, जो इक्वेशंस है उसको मैं बताता हूं यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, that is aqueous solution. हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों aqueous solution of copper sulphate और जिंक का रिएक्शन किस प्रकार होगा, ये हम लोग यहाँ पे आपको करके दिखाते हैं। तो आप लोग ध्यान से देखते रहना, आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एक वर्ड इक्वेशन जो नॉर्मली दिया हुआ है वो हम लोग बताते हैं कि aqueous solution of copper sulphate. देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, एक्वेस सॉल्यूशन ऑफ किसका बोल रहा हूं मैं, कॉपर सल्फेट। कॉपर सल्फेट का एक्वेस सॉल्यूशन, इसके साथ मैं क्या ऐड कर रहा हूं, इसके साथ मैं ऐड कर रहा हूं जिंक का डस्ट, ठीक है ना, जिंक डस्ट मतलब जिंक मेटल ऐड कर रहा हूं, ठीक है। और हमें उसके वजह से क्या मिल रहा है यहां पे देखो ध्यान से, तो हमें इसके वजह से मिलेगा aqueous solution of zinc sulphate. क्या मिलेगा, aqueous, <coughs> aqueous solution of zinc sulphate मिलेगा। एंड साथ में दोस्तों हमें मिलेगा, साथ में हमें मिलेगा कॉपर। अब ये जो मैंने लिखा है, तो पहली बात तो आप अगर एकदम नए हो, आपको कुछ भी मालूम नहीं है केमिकल रिएक्शन और केमिकल इक्वेशन के बारे में, तो आप मुझे पूछोगे कमेंट करके कि सर ये आपने क्या लिखा है, क्या आप लिखते जा रहे हो कंटिन्यूअसली, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज समझो पहले। बहुत सारे लोग पहले से पढ़ चुके होंगे ये चैप्टर को, थोड़ा बहुत आइडिया होगा, हमारे पहले के ले-, अ, रेगुलर लेक्चर्स देखा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा, लेकिन नहीं देखा है तो शायद आपको नया लग रहा होगा। तो ये जो मैंने लिखा है ये आपका है स्टेटमेंट, यानी कि इसको हम लोग बोलते हैं वर्ड इक्वेशन। क्या बोलते हैं, ये वर्ड्स के फॉर्म में लिखा है, ये केमिकल इक्वेशन है। ये क्या है, ये जो मैंने लिखा है ये केमिकल रिएक्शन है, केमिकल इक्वेशन है ये। लेकिन ये जो मैंने लिखा है ये वर्ड्स में लिखा है। जैसे हम लोग अगर मेरे को लिखना है 545, तो ये क्या है, 545 एक नंबर है। लेकिन अगर मैं इसको एक लिख दूं 500, 545, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, लेकिन ये क्या है, ये उसका है वर्ड, यानी कि वर्ड में मैंने लिखा है, उसका स्पेलिंग्स लिखा है। तो यानी कि ये भी जो केमिकल इक्वेशन, केमिकल रिएक्शन है, इसको भी मैंने क्या लिखा है, स्पेलिंग्स में लिखा है, यानी वर्ड इक्वेशन में लिखा है। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब, अब देखो थोड़ा सा ध्यान से, अब यही चीज जो है आपका ये जो वर्ड इक्वेशन जो है इसको हम लोग केमिकल फॉर्मूले में लिख सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखो ये aqueous solution of copper sulphate क्या है, तो इसमें कॉपर सल्फेट कैसे लिखते हैं, सी यू एस ओ फोर, इसको बोलते हैं कॉपर सल्फेट, वो भी एक्वेस सॉल्यूशन है। इसका मतलब यहाँ पे ब्रैकेट में ए क्यू लिखना है। इसका मतलब क्या होता है मैं अभी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, पहले मैं मेरे को लिखने दो।
ये जो ए क्यू लिखूँगा मैं, एस लिखूँगा, जी लिखूँगा बीच बीच में, इसका मतलब क्या है, ये मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। इसका एक पूरा प्रोसीजर है, तो हम प्रोसीजर के अकॉर्डिंगली चलेंगे। तो पहले ये कॉपर सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन CuSO4 होता है, इसके साथ मुझे जिंक को प्लस करना है, Zn। Zinc एक मेटल होता है, तो जिंक को मैंने क्या किया, इसमें प्लस किया है, ठीक है। तो ये क्या दे रहा है, रिएक्शन करने के बाद क्या दे रहा है, तो ये दे रहा है aqueous solution of zinc sulphate. तो जिंक सल्फेट को कैसे लिखते हैं, ZnSO4 और ब्रैकेट में AQ लिखेंगे, ठीक है, और प्लस कॉपर यानी Cu, खत्म, ठीक है। और कॉपर भी जो हमें मिला वो क्या मिला, सॉलिड मिला, और यहाँ पे जो जिंक भी ऐड किया था हमने वो भी सॉलिड था। अब ये इसका मतलब है क्या, तो सबसे पहले ये चीज समझ लो कि ये आपका क्या था वर्ड इक्वेशन, ये एक केमिकल रिएक्शन है जो हमें बता रहा है कि अगर हम copper sulphate aqueous solution of copper sulphate लेंगे, उसको जिंक के साथ प्लस करेंगे, प्लस करना मतलब रिएक्ट करवाना। देखो कोई भी मेटल दूसरे मेटल के साथ रिएक्ट कर सकता है, कोई भी मेटल दूसरे नॉन मेटल के साथ रिएक्ट कर सकता है, मतलब दोनों का कॉम्बिनेशन की वजह से ही रिएक्शन होता है। तो इसका और इसका दोनों को मैंने साथ में ले लिया तो रिएक्शन हो गया। ये दोनों रिएक्शन जब करेंगे तो प्रोडक्ट क्या मिलेगा हमें, aqueous solution of zinc sulphate मिला और साथ में कॉपर मिल गया। तो ये इसको हम लोग बोलेंगे केमिकल इक्वेशन, जिसमें ये वर्ड इक्वेशन है, ये आपका केमिकल फॉर्मूला है। समझ में आ गया। अब इसमें कुछ चीजें जो है वो आपको ध्यान देने की जरूरत है। इसको क्या बोलते हैं ये चीज आपको समझना पड़ेगा। कभी भी याद रखना कि ये जो बीच में एरो होता है, बीच में जो एरो होता है वो ये दर्शाता है हमें कि रिएक्शन किस डायरेक्शन में हो रहा है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, अगर आप इसको समझ जा रहे हो तो आपको समझ में आ जाएगा, ये पूरा का पूरा फंडा यही है। मेरे को ऐसा लगता है कि chemistry is very simple subject, but the people can't understand the basic technicalities, that's why they like, उनको ऐसा लगता है कि यार ये केमिस्ट्री बहुत हार्ड है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा कुछ होता नहीं। अगर आप थोड़ा सा कोशिश करो केमिस्ट्री को समझने के लिए तो chemistry is very fun loving subject, खासकर रिएक्शन वाले पार्ट बहुत मजा आता है। मैं जब ट्वेल्थ में आ गया था, ये तो आपको टेंथ में है, लेकिन ट्वेल्थ में जाओगे तो और भारी वाला केमिस्ट्री आता है, तो बहुत मुझे मजा आता था सॉल्व करने में, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, कॉपर सल्फेट को जिंक के साथ रिएक्ट किया, हमें क्या मिला, जिंक सल्फेट मिला और कॉपर मिल गया। लेकिन ये जो एरो है ये क्या बता रहा है, इसका डायरेक्शन इधर है, तो इसका डायरेक्शन इधर है मतलब इस चीज से ये चीज बना है, ये डायरेक्शन बताता है। अगर ये एरो इस तरफ होता मतलब इस चीज से ये चीज बन रहा है, ये हमें बताता। ये पहला फंडा समझ में आ गया। पहला फंडा क्या था कि एरो का डायरेक्शन हमें बताता है कि किधर से किधर रिएक्शन हुआ है। तो जिस तरफ मुंह है उसका, जिस तरफ डायरेक्शन है, मतलब वो क्या है, प्रोडक्ट है, हमेशा याद रखना। तो ज्यादातर जो होता है वो लेफ्ट हैंड साइड में जो लिखते हैं ये होता है रिएक्टेंट्स। ज्यादातर जो लेफ्ट हैंड साइड में होता है, ये भी लिख लो, नोट्स में लिख लो, लेफ्ट साइड में जो होता है उसको रिएक्टेंट बोलते हैं, एरो के जो राइट की तरफ होता है उसको प्रोडक्ट्स बोलते हैं। अब ये रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स होता क्या है, इसको भी थोड़ा समझ लो। रिएक्टेंट्स मतलब वो चीज होते हैं जिनका रिएक्शन आपस में हो रहा है, मतलब यहाँ पे कॉपर सल्फेट और जिंक ये दोनों क्या है, रिएक्टेंट्स है, मतलब ये दोनों को रिएक्शन करना पड़ेगा आपस में, तब जाके बन रहा है ZnSO4 और कॉपर, यानी कि ये प्रोडक्ट्स है, मतलब कुछ चीज बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, एक पानी में हम दूध डालते हैं और शक्कर डालते हैं तो क्या बनता है, चाय। तो पानी क्या है मेरा, पानी रिएक्टेंट है, उसमें हम लोग क्या डाल रहे हैं, दूध डाल रहे हैं और शक्कर डाल रहे हैं, तो वो भी क्या है, रिएक्टेंट्स है। लेकिन बन क्या रहा है पूरा मिला के, वो बन रहा है चाय। तो चाय क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट हो जाएगा।
उसी प्रकार से समझ में आया। तो रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स क्या होता है, left side reactant right side product, बीच में एरो, जो एरो है डायरेक्शन बताता है रिएक्शन का, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अब जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा AQ, तो AQ का मतलब होता है एक्वेस। एक्वेस का मतलब होता है अगर कोई भी चीज पानी में मिलाई हुई है तो उसको एक्वेस बोलते हैं। जैसे यहाँ पे कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन मतलब क्या होता है, मिलाया हुआ है पानी में, तो उसको हम लोग बोलते हैं एक्वेस सॉल्यूशन। एस मतलब सॉलिड होता है, एल रहेगा तो लिक्विड रहेगा, जी रहेगा तो गैस रहेगा, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, बहुत सिंपल सा फंडा है इसका, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही में एक और चीज यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर कभी भी आपको इस प्रकार का चीजें दिखा कि एक्वेस और सॉलिड तो समझ में आ गया, समझ लो एक और रिएक्शन यहाँ पे मैं आपको करके बता रहा हूं। समझ लो एक रिएक्शन है यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री, ठीक है, ये हमारा पहला रिएक्शन था। वैसे मैं एक और रिएक्शन यहाँ पे लिखा रहा हूं, ठीक है ना, C O C O three, bracket में एस है, यहाँ पे एरो है, अब एरो के बाद यहाँ पे है जेड एन, ठीक है, सॉरी माफ की, माफ कीजिएगा, ठीक है, माफ कीजिएगा, यहाँ पे है सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड, यहाँ पे है कैल्शियम ऑक्साइड एंड साथ में यहाँ पे ब्रैकेट में एस दिया हुआ है एंड प्लस सी ओ टू लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे एक एरो मारा हुआ है। तो इसका मतलब क्या होता है ये समझने की कोशिश करो। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि किसके अंदर क्या-क्या चीजें थी, केमिकल रिएक्शंस के अंदर क्या-क्या चीज को क्या बोलते हैं। अब यहाँ पे भी ध्यान दे दो, ये है कैल्शियम कार्बोनेट, सीओ सीओ थ्री का मतलब होता है कैल्शियम कार्बोनेट, ये आपका क्या है, एस मतलब सॉलिड, मतलब ये जो कैल्शियम कार्बोनेट रहेगा ये क्या रहेगा, सॉलिड फॉर्म में रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक एरो है, तो एरो क्या बता रहा है कि इसका डायरेक्शन जो है रिएक्शन करने का ये है, मतलब इस चीज से ये बन रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ना एरो के ऊपर एक ट्रायंगल बना हुआ है, तो यहाँ पे जब ट्रायंगल बना हुआ है इसका मतलब समझ जाना कि इस रिएक्शन में हीट सप्लाई हो रहा है। कभी भी आपको एरो के ऊपर अगर ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है, ये लिख लो कहीं नोटबुक में नोट्स बना के, खुद के लैंग्वेज में लिख लो कि अगर कभी भी एरो के ऊपर ट्रायंगल बना हुआ है तो समझ जाना इस रिएक्शन के अंदर हीट सप्लाई हुआ है, हीट के गर्म किया गया उसको, हीट किया गया है, तब जाके ये प्रोडक्ट, ये रिएक्शन हो पा रहा है, ठीक है। अब प्रोडक्ट क्या बन रहा है, कैल्शियम ऑक्साइड बन रहा है जो कि सॉलिड फॉर्म में है, और कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है। और उसके बाजू में आप देखोगे तो कार्बन डाइऑक्साइड के बाजू में यहाँ पे एरो बनाया हुआ है। अब ये एरो का मतलब क्या है ये भी समझ लो। तो कभी भी कोई गैस जब निकलता है तो गैस जब निकलेगा तो जनरली कहां जाता है, ऊपर की तरफ जाता है, एटमॉस्फेयर में चले जाता है, इसके लिए इसका डायरेक्शन ऊपर की तरफ दिखाता है और ये रिप्रेजेंट करता है ये जो चीज बना है वो एक गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है ना, तो इसीलिए हमने उसका डायरेक्शन ऊपर की तरफ एरो दिखाया हुआ है और ये दिखाना पड़ेगा आपको। समझ में आ गया। अब समझ लो एक और रिएक्शन अगर मैं आपको बताऊं कि किसी में, ठीक है ना, किसी में आपको अगर नजर आता है इस प्रकार से, अगर आप ध्यान से देखो यहां पे, जैसे यही रिएक्शन है C U S O four plus Z N solid gives Z N S O four plus C U, लेकिन साथ में यहां पे लिख दिया यहां पे हीट, प्लस हीट भी निकल रहा है। तो यहां पे इससे एक चीज पता चला कि जब मैंने कॉपर सल्फेट का जिंक के साथ रिएक्शन किया तो हमें मिल गया जिंक सल्फेट और कॉपर, लेकिन साथ में क्या मिल रहा है, हीट मिल रहा है। तो अगर लास्ट में हीट बन रहा है या फिर लास्ट में प्लस करके हीट लिखा हुआ है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के सेक्शन में, प्रोडक्ट वाले राइट साइड के पोर्शन में कभी भी हीट लिखा होगा तो आपको समझ जाना कि इस रिएक्शन के वजह से हीट बाहर निकल रहा है, हीट रिलीज हो रहा है। समझ में आ रहा है, ये चीज इसका मतलब होता है। समझ में आया, तो हीट निकल रहा है। अब एक और चीज समझ लेना कि कभी-कभी आपको किसी भी, अ, प्रोडक्ट के अंदर या फिर रिएक्टेंट्स के अंदर आपको डाउनवर्ड एरो दिखेगा, तो जब डाउनवर्ड एरो दिखेगा तो उसको बोलते हैं प्रेसिपिटेट।
क्या बोलते हैं? प्रेसिपिटेट बोलते हैं। और प्रेसिपिटेट का एक्चुअल में मीनिंग होता है कि अगर कोई सॉलिड कोई सॉल्यूशन में डाला हुआ है लेकिन वो डिसॉल्व नहीं हो पा रहा है तो उसको प्रेसिपिटेट बोलते हैं। जनरली क्या होता है, जैसे शक्कर है, पानी में आप शक्कर डालोगे तो शक्कर घुल जाएगा, तो वो बन गया सॉल्यूशन, तो उसको हम लोग सॉल्यूशन बोलेंगे। <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी, ठीक है दोस्तों। हाँ, तो जैसे मैंने बोला कि आ, <coughs> ओके चलो, तो सबसे पहले मैं क्या बोल रहा था कि जैसे हम लोग क्या करेंगे, शक्कर डालेंगे पानी के अंदर, ठीक है, शक्कर हमने पानी के अंदर डाला, करेक्ट है, तो वो पूरा घुल गया, तो उसको बोलेंगे सॉल्यूशन। लेकिन अगर कुछ मैं ऐसा चीज डाल रहा हूं, जैसे कि समझ लो मैं डाल दिया कुछ आयरन के टुकड़े, लोखंड के टुकड़े छोटे छोटे डाल दिया पानी के अंदर, तो क्या वो डिसॉल्व होगा? क्या नहीं होगा। अब उसके बदले चलो मैं क्या करता हूं, थर्माकोल के बॉल्स डाल देता हूं, थर्माकोल के छोटे छोटे टुकड़े डाल देता हूं, डिसॉल्व होगा क्या? नहीं होगा। तो ऐसे केस में क्या होता है, जब वो डिसॉल्व नहीं होता है तो एक प्रेसिपिटेट बन जाता है, वो उसको प्रेसिपिटेट बोलते हैं। प्रेसिपिटेट को रिप्रेजेंट करते हैं ये डाउनवर्ड सिंबल से, ये नीचे जम जाता है, ठीक है ना। आपको अभी रिएक्शन करोगे एक लेबोरेटरी में तो आपको पता चलेगा इस प्रकार से। अब एक और चीज है जो आपको सीखना है केमिकल रिएक्शन के अंदर, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक केमिकल रिएक्शन है, यहाँ पे मैं लिख के दिखाऊंगा वो केमिकल रिएक्शन को, कि समझ लो मैंने ले लिया वेजिटेबल ऑयल, ठीक है ना, ज्यादातर हम लोग खाना बनाने के लिए वेजिटेबल ऑयल यूज करते हैं दोस्तों। तो वेजिटेबल ऑयल जो होगा वो किसके फॉर्म में होगा, लिक्विड के फॉर्म में होगा, इसके लिए मैंने एल लिखा। अब उसका मैं क्या कर रहा हूं, रिएक्शन कर रहा हूं। किसके साथ रिएक्शन करूंगा, यहाँ पे मैं उसका रिएक्शन कर रहा हूं हाइड्रोजन के साथ, जो कि होगा गैस के फॉर्म में, ऑब्वियसली हाइड्रोजन गैस होता है, उसके फॉर्म में होगा। और यहां पे एक एरो है और हमें उस चीज के वजह से मिल रहा है दोस्तों वनस्पति घी, वनस्पति घी मिल रहा है, और वो किसके फॉर्म में होगा, अगेन सॉलिड के फॉर्म में होगा, ठीक है ना। वनस्पति घी जो होता है ना, कड़क होता है ना, आपने देखा है घी, डालडा, ठीक है, वनस्पति घी जो होगा वो सॉलिड के फॉर्म में होगा। लेकिन यहां पे एरो के ऊपर कुछ लिखा गया है, तो यहां पे लिखा गया है 60 डिग्री सेल्सियस और उसके नीचे लिखा गया है एन आई कैटलिस्ट, ठीक है, एन आई कैटलिस्ट। अब इसका मतलब क्या है ये भी समझ लो, मतलब कहीं पे भी कोई केमिकल रिएक्शंस अगर आपको इस प्रकार दिखते हैं जिसमें रिएक्टेंट्स होगा, समझ लो वेजिटेबल ऑयल लिक्विड फॉर्म में, तो ये एक रिएक्टेंट हो गया, ये रिएक्ट कर रहा है किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ, जो कि एक गैस है। अब ये लोग का जब रिएक्शन हो रहा है तो आपने देखा कि ब्रैकेट, सॉरी, ये जो एरो है आपका डायरेक्शन बता रहा है, लेकिन एरो के ऊपर नीचे कुछ लिखा हुआ है, तो एक लिखा है 60 डिग्री सेल्सियस, मतलब इससे ये पता चला कि ये जो रिएक्शन है ये 60 डिग्री सेल्सियस के प्रेजेंस में हो रहा है, मतलब इसको टेम्परेचर, इसको टेम्परेचर कितना लगेगा, 60 डिग्री सेल्सियस लगेगा। अगर 60 डिग्री टेम्परेचर है तो ही ये रिएक्शन होगा, अगर अदरवाइज नहीं होगा। और दूसरा आप देखोगे इसके नीचे एन आई कैटलिस्ट लिखा हुआ है, तो एन आई का मतलब होता है निकेल, आपको पता है ना एक एलिमेंट का नाम है निकेल, ठीक है, निकेल करके एक एलिमेंट का नाम है, तो निकेल इसमें हम डालते हैं। कैटलिस्ट का मतलब होता है it is known as like chemical reaction को स्पीड अप करने के लिए, केमिकल रिएक्शन को फास्ट करने के लिए हम लोग उसमें कैटलिस्ट डालते हैं। कैटलिस्ट मतलब एक ऐसा एलिमेंट होता है, नॉन मेटल्स मेटल्स कुछ भी हो सकता है वो, उसमें हम लोग ऐड कर देते हैं, जिसके वजह से ना वो केमिकल रिएक्शन बूस्ट कर जाता है, स्पीड अप कर जाता है, जिसके वजह से रिएक्शन फास्ट होता है। तो हम लोग ने बहुत सारे रिएक्शंस में ऐसे कैटलिस्ट को डालना पड़ता है। तो यहां पे इस रिएक्शन में कौन सा कैटलिस्ट को डाला हुआ है, निकेल करके जो एलिमेंट है उस कैटलिस्ट को डाला हुआ है, जिसके वजह से वो वेजिटेबल घी, सॉरी वेजिटेबल ऑयल जब हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करेगा, हाइड्रोजनेशन में जाएगा। हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट, रिएक्ट करना मतलब हाइड्रोजनेशन। तो वेजिटेबल ऑयल और हाइड्रोजन गैस का जब रिएक्शन हुआ तब बन गया वनस्पति घी। और एक्चुअल में केमिकल कंपनीज में वनस्पति घी जो डालडा होता है वो ऐसे ही बनाया जाता है। क्या करते हैं, वेजिटेबल ऑयल को ही लेते हैं, उसको हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करते हैं और कड़क हो जाता है, वो सॉलिड बन जाता है, सॉलिडिफाई बन के वो क्या बन जाता है, वनस्पति घी बन जाता है और पैकिंग करके बेच देते हैं मार्केट में। यही होता है दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो ये था हमारा सेकंड टॉपिक जिसका नाम था केमिकल इक्वेशंस। उम्मीद करता हूं बहुत ही क्लियरली, बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो जो इसके अंदर टेक्निकल टर्म्स होते हैं, किसको क्या बोलते हैं, ये आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हम जाएंगे तीसरे टॉपिक के ऊपर जो कि बहुत बेहतरीन और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का, जिसका नाम है बैलेंसिंग अ केमिकल रिएक्शन। मतलब कोई भी केमिकल इक्वेशन है, केमिकल रिएक्शन हो रहा है, तो उसको हम लोग किस प्रकार बैलेंस करेंगे वो हमें सीखना है। तो फटाफट से आप क्या करो, इसको स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि अभी मैं इसको मिटाने जा रहा हूं। ठीक है, चलो स्पीड, चलो हो गया, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने। ठीक है, हम, अ, मिटा रहे हैं क्योंकि अभी हम जाएंगे तीसरे टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है बैलेंसिंग अ केमिकल इक्वेशन। बहुत मजेदार टॉपिक है, अगर आप इसको सीख गए ना तो ये ना सीखने के बाद आपको ये बारहवीं तक काम आएगा, बारहवीं के आगे भी काम आएगा आपको। आप ग्रेजुएशन अगर करते हो, बीएससी करते हो केमिस्ट्री वगैरह में, तो आपको बहुत हेल्पफुल हो जाएगा अगर आपने आज ये चीज सीख लिया तो बहुत अच्छी तरीके से। ध्यान से देख लेना दोस्तों। चलिए हो गया हमारा क्लीन, आ जाते हैं टॉपिक पे। तीसरा टॉपिक है हमारे आज के लिए, क्या नाम है, बैलेंसिंग अ केमिकल इक्वेशन। एक कोई केमिकल इक्वेशन रहेगा, केमिकल रिएक्शंस रहेगा, उसको हम लोग क्या करना है दोस्तों, बैलेंस करना है। तो किस प्रकार हम केमिकल इक्वेशन को, केमिकल इक्वेशन को किस प्रकार हम बैलेंस करेंगे, ठीक है, इसको हम लोग स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये केमिकल इक्वेशन को बैलेंस क्यों करना है, ये भी आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि नॉर्मली टॉपिक क्या है हमारा, बैलेंसिंग ए केमिकल इक्वेशन, मतलब कोई केमिकल इक्वेशंस रहेगा उसको हम लोग को बैलेंस करना है। तो डेफिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर हम बात करें कि अगर जैसे हमने एक चीज पढ़ा अभी अभी कि कोई भी रिएक्टेंट्स जब होता है, जब वो रिएक्ट करता है तो ही प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, कोई भी रिएक्टेंट जब रिएक्ट करेगा तो ही तो प्रोडक्ट बनेगा ना। तो इसमें क्या हम लोग को देखना पड़ता है कि जो रिएक्टेंट्स है उसमें जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो है, नंबर ऑफ जो एलिमेंट्स है रिएक्टेंट्स के अंदर और नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो प्रोडक्ट के अंदर है दोस्तों, ठीक है ना, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। If the number of elements, वो भी नंबर ऑफ एलिमेंट्स में नंबर ऑफ एटम, हाँ, number of atoms, number of atoms और यहां पे भी नंबर ऑफ एटम्स अगर ये दोनों इक्वल है, सेम है, क्या है दोस्तों, सेम है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि वो केमिकल रिएक्शन क्या है, बैलेंस्ड है। वो रिएक्शन क्या है, बैलेंस्ड है। अगर वो सेम नहीं होगा, यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स है और वहाँ पे कुछ एलिमेंट्स है, दोनों में फर्क है, यहाँ पे कुछ एटम्स है और वो एटम्स जितने नंबर ऑफ एटम्स यहाँ पे, समझ लो हाइड्रोजन यहाँ पे तीन है, यहाँ पे हाइड्रोजन दो है, तो फर्क हो गया ना, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, तो दोनों क्या हो जाएँगे, अनबैलेंस हो जाएँगे, मतलब मैं बोलूँगा कि not balance. लेकिन अगर ऐसा होता है कि यहाँ पे हाइड्रोजन तीन है और यहाँ पे भी हाइड्रोजन तीन है, तो इसको मैं बोलूँगा it is a balanced equation. तो क्वेश्चन किस प्रकार एग्जाम में पूछ सकता है और ये टॉपिक में कौन सा टॉपिक में आपको मैं एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन करूँगा, ये देख, देख लो ध्यान से। अगर आप ये चीज समझ ले रहे हो, देख ले रहे हो अच्छे से ना, तो आपको ये टॉपिक हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। एक एग्जाम्पल कराऊंगा सॉल्व करके, एक केमिकल इक्वेशन लिखूँगा और वो केमिकल इक्वेशंस को बैलेंस करना हम सीखेंगे, और वो आप सीख गए, कोई भी एग्जांपल को आप, कोई भी केमिकल इक्वेशन को आप बैलेंस कर सकते हो। ठीक है, समझ में आ रहा है? स्क्रीनशॉट लेते जाओ अगर इंपॉर्टेंट लग रहा है तो। ठीक है, चलिए आ जाते हैं एग्जाम्पल के ऊपर। आप सीधा सीधा आपको एक सीधा एग्जाम्पल से ही बैलेंस करके दिखाएँगे। देखो अभी ध्यान से, चलिए let's suppose I am writing one chemical equation here. ठीक है, एक केमिकल इक्वेशन को मैं राइट कर रहा हूँ जो कि है दोस्तों sodium hydroxide plus sulphuric acid. देखो क्या है हमारा केमिकल इक्वेशन, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस, देखो ध्यान से, sodium hydroxide plus sulphuric acid, sulphuric acid, इसका रिएक्शन हो रहा है, बदले में प्रोडक्ट क्या मिल रहा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड को सल्फ्यूरिक एसिड के साथ हमने रिएक्ट किया तो हमें मिल रहा है सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट और साथ में मिल रहा है पानी प्लस वाटर। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या है, वर्ड इक्वेशन है। वर्ड इक्वेशन मतलब ये भी एक केमिकल रिएक्शन है, केमिकल इक्वेशन ही हुआ ना, लेकिन ये वर्ड्स के फॉर्म में लिखा है कि अगर हम सोडियम हाइड्रोक्साइड को सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, सोडियम सल्फेट मिलेगा और साथ में क्या मिलेगा दोस्तों, पानी मिलेगा। ठीक है, अब इसको मैं कैसे लिखूँगा, हमारे, हमारे किसमें लिखूँगा मैं अभी, केमिकल फॉर्मूला में। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, अब देखो सबसे पहली बात हमें इसको क्या करना है, सबसे नंबर वन स्टेप होता है इसको सॉल्व करने का, मतलब आपको बैलेंस करना है ना, समझ लो आपको एग्जाम में ऐसा ही दिया रहेगा, balance the chemical reaction sodium hydroxide plus sulphuric acid give sodium sulphate plus water, ऐसा बैलेंस करने के लिए डायरेक्ट एग्जाम में पूछेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, स्टेप नंबर वन लिखना है। ठीक है, स्टेप नंबर वन में आपको करना क्या है कि इस चीज का जो फॉर्मूला है वो लिख देना है, इस चीज का जो फॉर्मूला है वो लिख देना है, write the chemical reaction in <coughs> chemical formula. ठीक है, write the chemical इक्वेशन इन फॉर्मूला, ठीक है। फॉर्मूला में लिखोगे, कैसे लिखोगे फॉर्मूला में? सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग लिखते हैं N A O H, this is the formula for sodium hydroxide. Plus क्या है? सल्फ्यूरिक एसिड, यानी प्लस करना है सल्फ्यूरिक एसिड को कैसे लिखते हैं हम लोग? H two S O four, ठीक है, ये लिखते हैं हम लोग। नेक्स्ट हम लोग हमारा है क्या मिला इससे हम लोग को? इससे हमें मिला सोडियम सल्फेट। सोडियम सल्फेट को लिखते हैं हम लोग N A S O four, क्या लिखते हैं हम लोग? N A two S O four, और साथ में पानी, पानी को क्या बोलते हैं हम लोग प्यार से? एच टू ओ, ठीक है ना। अरे एक ग्लास एच टू ओ दे देना मुझे, ऐसे बोलने का, <laughs> ठीक है। हम लोग भी जब, अ, थे तो हम लोग बहुत ज्यादा एंजॉय करते थे ये केमिस्ट्री वाली चीजों को। I, I want N A C L, mummy आज खाने में एन ए सी एल कम है, <laughs> तो मम्मी भी चप्पल निकाल के मारेगी। एन ए सी एल क्या होता है? नमक होता है, ठीक है। तो जोक्स अपार्ट आ जाते हैं टॉपिक पे। तो ये था हमारा sodium hydroxide plus sulphuric acid give sodium sulphate and water. ये हमें क्या है हमारा, हमने क्या कर दिया इसको स्टेप नंबर वन के थ्रू इसको केमिकल इक्वेशन में लिख दिया। अब केमिकल इक्वेशन में लिखने के बाद हमारा जो स्टेप नंबर टू है इसमें हमको क्या करना होता है, स्टेप नंबर टू में हमें यह चेक करना होता है कि क्या ये केमिकल इक्वेशन जो है दिया हुआ है कि ये बैलेंस ऑलरेडी है या फिर बैलेंस ऑलरेडी नहीं है। तो इसको कैसे चेक करोगे, तो उसके लिए आपको सबसे पहले देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से एलिमेंट्स इसके अंदर प्रेजेंट है और उसके लिए आपको एक टेबल बनाना पड़ेगा। तो स्टेप नंबर टू में आप क्या बना लो दोस्तों, एक टेबल बना लो इस प्रकार से, ठीक है। ये सब नोट डाउन भी करते जाना, स्क्रीनशॉट लेते जाना, क्योंकि मैं मिटाऊँगा बार बार इसको, ठीक है ना, ध्यान से देखना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एलिमेंट्स लिखूँगा, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूँगा एलिमेंट्स कि कितने एलिमेंट्स है इसके अंदर, और साथ ही में एलिमेंट्स लिखने के बाद हम यहाँ पे दो हिस्सा करेंगे, एक लेफ्ट वाला पार्ट क्योंकि हमारा लेफ्ट वाला पार्ट को हम लोग बोलते हैं रिएक्टेंट, और एक राइट वाला पार्ट जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोडक्ट। ये आपको पता है ना, ये लेफ्ट की तरफ, एरो की लेफ्ट की तरफ जो है वो, अ, रिएक्टेंट्स है और इसको बोलते हैं प्रोडक्ट। तो एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, एक एलिमेंट है आपका सोडियम, दूसरा एलिमेंट आपका ऑक्सीजन है, तीसरा एलिमेंट आपका हाइड्रोजन है, ठीक है, और उसके साथ में हाइड्रोजन तो हो गया, सल्फर है, और कोई है क्या? ऑक्सीजन तो लिख लिया, सोडियम लिखा हुआ है, सल्फर लिखा हुआ है, ऑक्सीजन लिखा हुआ है, एच मतलब हाइड्रोजन लिखा हुआ है, ओ मतलब ऑक्सीजन, मतलब ये चार ही टाइप के एलिमेंट्स ये पूरे के अंदर है, ठीक है। ये पूरे के अंदर सिर्फ चार टाइप के एलिमेंट्स ही प्रेजेंट है। समझ में आ रहा है? अब इसके नंबर्स काउंट करो और इसको नोट डाउन करो। कैसे काउंट करोगे? देखो सोडियम कितना है, एक सोडियम है, ये एरो के इस तरफ वाला पार्ट राइट, अ, लेफ्ट है ना, तो इसमें सोडियम कितना है, एक है, और कहीं पे है क्या सोडियम? नहीं, तो सोडियम कितना है, एक है, ठीक है। राइट की तरफ सोडियम कितना है, एक, दो लिखा हुआ है यहाँ पे, और कहीं सोडियम है नहीं, मतलब राइट की तरफ दो है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितना है यहाँ पे, एक ऑक्सीजन ये रहा, और यहाँ पे चार ऑक्सीजन, मतलब टोटल पाँच ऑक्सीजन है इस तरफ। उस तरफ कितने ऑक्सीजन है, यहाँ पे चार ऑक्सीजन प्लस एक पाँच, पाँच ऑक्सीजन है। समझ में आ रहा है? बहुत सिंपल है काउंट करना, बहुत सिंपल है। एक ऑक्सीजन, ये चार, ये एक और ये पाँच हो गए ना, ये पूरे लेफ्ट की तरफ, पूरा लेफ्ट है ना, ये, ये पूरा राइट है, तो लेफ्ट की तरफ कितने हैं पाँच, राइट की तरफ भी ये चार और ये पाँच। हाइड्रोजन कितने काउंट करो, यहाँ पे एक है, यहाँ पे दो है, मतलब एक और ये दो, कितने हो गए तीन, मतलब तीन हाइड्रोजन है। यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं दोस्तों, यहाँ पे हाइड्रोजन है सिर्फ दो, यहाँ पे दो लिख दिया। सल्फर कितने हैं देखो, यहाँ पे एक सल्फर है, लेफ्ट, पूरे लेफ्ट में सिर्फ एक ही सल्फर है और पूरे राइट में सिर्फ एक ही सल्फर है। मतलब यहाँ पे आप जब देख रहे हो तो आपको एक अंदाजा मिल गया। क्या अंदाजा मिल गया कि यहाँ पे मेरा जो पहला वाला हिस्सा है यानी सोडियम, सोडियम जो है इसमें अनबैलेंस्ड है, लेफ्ट में एक है, राइट में दो है। इसका मतलब मेरा पूरा केमिकल रिएक्शन जो मैंने लिखा हुआ है, ये जो केमिकल रिएक्शन आपको ये दिख रहा है, ये मेरा एक अनबैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको बैलेंस करना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन में आपको बोला है कि write down the balanced chemical equation, आपको बैलेंस करना है। तो आपको ये तो पता चल गया कि इधर एक है इधर दो है, मतलब ये अनबैलेंस है, मतलब इसको आपको बैलेंस बनाना है। बाकी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, ऑक्सीजन तो पहले से ही बैलेंस है, ये इसमें भी पांच और पांच है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाइड्रोजन में यहाँ पे तीन है वहां पे दो, तो हाइड्रोजन में भी दिक्कत है, उसको भी ठीक करेंगे। सल्फर बराबर है दोनों में, तो टेंशन नहीं है। तो करना क्या है नेक्स्ट स्टेप में, तो आ जाता है आपका यहाँ पे स्टेप नंबर थ्री। अब स्टेप नंबर थ्री में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको नोटिस ये करना है दोस्तों कि आपको किस चीज में, आपको नोटिस ये करना है कि किस चीज में ऐड करने की जरूरत है। तो अगर आप ध्यान लगा के देखोगे कि यहाँ पे जो सोडियम का हिस्सा है, यहाँ पे जो सोडियम है ना, यहाँ पे एक है यहाँ पे दो है, तो अगर मैं इसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दूं तो ये कितना बन जाएगा, two, one multiply by two is two, यहाँ पे भी टू हो जाएगा, यहाँ पे भी टू हो जाएगा। समझ में आ रहा है, मतलब मेरा सोडियम बैलेंस हो सकता है। मतलब जब मैंने इसको मल्टीप्लाई बाय टू किया तो सोडियम वाला जो पार्ट है यहाँ पे इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो कर दो, हम क्या कर सकते हैं इसमें, फिर फिर हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हमारा ये स्टेप नंबर थ्री में हम लोग को ये करना पड़ेगा कि हमने जब ये सोडियम वाले पार्ट में दो से मल्टीप्लाई किया तो ये जो हमारा इक्वेशन था वो कैसे दिखेगा, अभी जो पहले से था कैसे था, N A H, N A O H plus H two S O four gives N A two S O four plus H two O. ये मेरा पहले सा पहले का इक्वेशन एज it is मैंने उतार दिया, ठीक है ना, एज it is उतार दिया। लेकिन अभी अभी मैंने क्या बताया कि अगर मुझे बैलेंस करना है तो मुझे इसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किसको टू से मल्टीप्लाई किया, सोडियम को। तो सोडियम को टू से मल्टीप्लाई करना है, मतलब यहाँ पे मुझे आगे टू लिखना पड़ेगा। तो जब मैंने आगे यहाँ पे टू लिख दिया तो ये क्या हो गया, दो सोडियम हो गया, यहाँ पे दो सोडियम हो गया, और राइट में भी आप देखोगे तो दो सोडियम है ऑलरेडी, यानी टू है ना, तो दो सोडियम है, मतलब मेरा सोडियम का पार्ट बैलेंस हो गया, सोडियम का पार्ट का टेंशन खत्म, मतलब ये सोडियम मेरा बैलेंस हो गया, ठीक है, समझ में आ गया, सोडियम मेरा बैलेंस हो गया। अब एक चीज यहाँ पे आप देखोगे, अगर थोड़ा सा ध्यान लगाने की कोशिश करते हो कि जैसे ही, जैसे ही आपने यहाँ पे टू लगाया तो मुझे एक बात बताओ, ये टू लगाने के बाद और किसी भी एलिमेंट के ऊपर फर्क नहीं पड़ा क्या? बिल्कुल पड़ा। ये चेक करना आपकी जिम्मेदारी है, नहीं तो गलती हो जाएगी। अगर आपने ये सोडियम के साथ टू मल्टीप्लाई हुआ तो यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ भी टू मल्टीप्लाई हो रहा है और हाइड्रोजन के साथ भी टू मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ऑक्सीजन को चेक करो पहले, ऑक्सीजन बराबर है क्या। अब इसको भूल जाओ, ये जो टेबल है ना इसको भूल जाओ थोड़े, मतलब भूल जाओ मतलब बनाया हुआ है लेकिन इसको साइड में रखो थोड़ा। अब देखो सोडियम बैलेंस हो गया, लेकिन ऑक्सीजन काउंट करो फिर से, ये दो ऑक्सीजन यहाँ पे और यहाँ पे चार ऑक्सीजन, मतलब टोटल अब ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पे, छह ऑक्सीजन है, यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हैं, छह ऑक्सीजन है, ठीक है। फिर यहाँ पे काउंट करो, चार ये ऑक्सीजन और यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑक्सीजन है, मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन का भी गड़बड़ हो रहा है। समझ में आ रहा है मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं कि यहाँ पे ऑक्सीजन का भी गड़बड़ हो रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको फोकस ये करना है कि हाइड्रोजन जो पार्ट था, हाइड्रोजन जो पार्ट था, <coughs> थोड़ा सा देखो, ध्यान लगा के देखो, आपने सोडियम को बैलेंस कर दिया जो अनबैलेंस था, आपने ऑक्सीजन चेक किया तो ऑक्सीजन में गड़बड़ हो गया, लेकिन हमारा अकॉर्डिंग टू this table की ये ऑक्सीजन जो है वो सही है, तो इसको हम लोग वैसे पकड़ के चलेंगे फिलहाल में। लेकिन ये हाइड्रोजन पहले से ही गलत था। अब हाइड्रोजन को काउंट करो, यहाँ पे दो हाइड्रोजन और यहाँ पे कितने हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, मतलब टोटल मिला के यहाँ पे कितने हैं, चार हाइड्रोजन। ये सब रफ में करना है, चार हाइड्रोजन है यहाँ पे, और यहाँ पे आप देखोगे दो हाइड्रोजन यहाँ पे है, यहाँ पे चार हाइड्रोजन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, बड़ा ना इंसाफी है। मतलब मुझे इस रीजन को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किसको मल्टीप्लाई करोगे दो से, जिसके पास हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन किसके पास है, यहाँ पे। मतलब हमारा आपको क्या करना पड़ेगा कि ये वाले हिस्से को, ये वाले हिस्से को, मतलब हाइड्रोजन वाले हिस्से को हम लोग को दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो हमें एक नया केमिकल रिएक्शन मिलेगा। तो स्टेप नंबर फोर में आप लिखोगे फाइनल, फाइनल नहीं, एक न्यू केमिकल रिएक्शन मिला। क्या मिला, ये तो आपका सेम रहेगा, two N A O H same रहा, plus H two S O four भी सेम रहा। यहाँ पे कुछ नहीं करना था आपको, बस यहाँ पे आपको N A two S O four same to same है, लेकिन आपने देखा कि यहाँ पे दो हाइड्रोजन की कमी है, तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, टू मल्टीप्लाई कर दिया एच टू ओ को। आप काउंट करो, अब हर चीज काउंट करो, आपका सेम आएगा। देखो आप मैजिक देखो, आते सोडियम से, शुरुआत करते हैं सोडियम से। दो सोडियम यहाँ पे, दो सोडियम यहाँ पे, दो सोडियम यहाँ पे, बैलेंस है, ठीक है। दो ऑक्सीजन प्लस चार, टोटल यहाँ पे छह ऑक्सीजन, छह ऑक्सीजन यहाँ पे, चार ऑक्सीजन और यहाँ पे दो oxygen, two multiply by O मतलब दो ऑक्सीजन, मतलब यहाँ पे अपने आप आ गए छह, जो पहले अनबैलेंस हो रहा था ना बीच में, लेकिन हमने उसको बैलेंस ऑटोमेटिकली लिया, मतलब एक को बैलेंस करने गए दूसरा अपने आप बैलेंस हो गया। छह ऑक्सीजन, छह ऑक्सीजन कंबाइन, मतलब ये भी बैलेंस हो गया। अब क्या बच रहा है, हाइड्रोजन, उसको देखो करके, हाइड्रोजन को करके देखो, दो हाइड्रोजन प्लस दो हाइड्रोजन, यहाँ पे चार हाइड्रोजन हो गया, यहाँ पे दो plus two multiply by two is four, तो फोर हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन भी बैलेंस हो गया। और बचा सल्फर, एक सल्फर यहाँ पे, एक सल्फर यहाँ पे, खत्म, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, मतलब कुछ नहीं है, सब बैलेंस हो गया। तो आप बोल सकते हो hence, hence the chemical reaction या फिर केमिकल इक्वेशन, ऐसा लिखो आप, hence the chemical equation is balanced. क्या हो गया, केमिकल इक्वेशन क्या हो गया, बैलेंस्ड हो गया। ठीक है, थोड़ा सा गंदा हो गया यहाँ पे, लेकिन आपको उम्मीद करता हूं दिख रहा होगा। तो ये तरीका है दोस्तों केमिकल इक्वेशन, कोई भी केमिकल इक्वेशन दिया रहेगा उसको आप बैलेंस कर सकते हो। बस आपको एक चीज ध्यान में रखना है कि दोनों के दोनों साइड क्या होने चाहिए, नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम होने चाहिए। यहाँ पे नंबर ऑफ एलिमेंट्स दो सोडियम है तो वहां पे भी दो ही सोडियम होने चाहिए, दो ऑक्सीजन यहाँ पे है तो वहां पे भी दो ही होने चाहिए, इस प्रकार से। क्लियर है? तो फटाफट से इसको स्क्रीनशॉट ले लो दोस्तों, क्योंकि अब हम जा रहे हैं हमारे अगले टॉपिक के ऊपर। और उम्मीद करता हूं कि अगर आपको कभी भी लाइफ में केमिकल इक्वेशंस एग्जाम में पूछेगा, केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए एग्जाम में पूछेगा, तो आप बिंदास उसको बैलेंस कर पाओगे, इतना मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं। और हमने और डिटेल में जानना है, देखो अभी तो मैंने सिर्फ एक ही एग्जांपल कराया, अभी हमारा रिवीजन लेक्चर चल रहा है तो हम एक एक ही एग्जांपल्स करा सकते हैं, नहीं तो बहुत ज्यादा टाइम हो जाएगा। लेकिन अगर आपको और ज्यादा सीखना है कि केमिकल इक्वेशन और कैसे बैलेंस कर सकते हैं, एक दो और एग्जांपल मैंने करवाया हुआ है हमारे रेगुलर लेक्चर वीडियोस में। तो इस चैप्टर के जो रेगुलर लेक्चर वीडियो जो बहुत पहले हमने सिलेबस कंप्लीट जब किया था, तभी अपलोड किया था, तो वहाँ से भी आप जाके पढ़ाई कर लो, एक बार और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और एक बार और अच्छी तरीके से रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। ये समझ में आ गया, इसको स्क्रीनशॉट ले लो। अभी मैं इसको मिटा रहा हूँ क्योंकि हम जाएँगे हमारे चौथे टॉपिक के ऊपर एंड देखते हैं कि हमारा फोर्थ टॉपिक क्या है। <coughs> ठीक है, फटाफट से चलो, हो गया स्क्रीनशॉट। अभी मैं इसको रफ कर रहा हूं, चलिए फटाफट से रफ कर लेते हैं। अभी नेक्स्ट टॉपिक पे जाएँगे जो कि है हमारा बहुत बेहतरीन टॉपिक, जिसमें हम लोग टाइप्स ऑफ केमिकल इक्वेशन या फिर कौन-कौन से टाइप के इक्वेशंस के रिएक्शन होते हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अगला टॉपिक है, हेडिंग डाल देते हैं हमारा फोर्थ टॉपिक के ऊपर, that is topic number 4 आज का, ठीक है, जिसका नाम है हमारा टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, ठीक है, टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो जनरली दोस्तों रिएक्शंस हमने अभी बहुत सारे टाइप के देखे, मतलब अभी अभी हमने देखा ना कि calcium plus oxide is calcium oxide, copper sulphate plus zinc is Z N S O four, इस प्रकार के कई सारे रिएक्शन देखे। लेकिन नेम के according, according to the names there are 4 types of chemical reactions. तो इसको वन बाय वन देखेंगे और उसके एग्जांपल भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला जो टाइप का केमिकल रिएक्शन है या फिर केमिकल इक्वेशन है, ये है आपका that is, <coughs> sorry माफ करना दोस्तों, मेरा थोड़ा गला बहुत दिनों से खराब चल रहा है जैसे कि आप जानते हो। तो टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन में जो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है दोस्तों कॉम्बिनेशन रिएक्शन। और मैं आपको एक चीज बताना रह गया मुझे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन पहले मैं लिख देता हूं यहाँ पे। एक चीज मैं बताना चाह रहा था आपको कि ये जो टॉपिक है ना, ये मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 5 स्टार टॉपिक में इसका नाम दूँगा। क्यों? क्योंकि अक्सर मैंने एग्जाम में देखा है कि ये चार जो टाइप के केमिकल रिएक्शन है, इसमें से एग्जाम में क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। तो इसको बहुत अच्छी तरीके से समझ लेना, ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। <coughs> ठीक है, चलो कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होता है? तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन नाम से ही पता चलना चाहिए कि ये जो टाइप का रिएक्शन है कॉम्बिनेशन रिएक्शन मतलब कंबाइन हो रहा है, मतलब इस टाइप के केमिकल रिएक्शन के अंदर कुछ ऐसा चीज है, कुछ ऐसा चीज है जो कंबाइन हो रहा है और कुछ चीज बना रहा है। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे हम कंसीडर करेंगे कि अगर जब क्या होगा, when two और more reactants, when two और मोर रिएक्टेंट्स कंबाइन या फिर रिएक्ट, ठीक है ना, ये चीज, ये वर्ड ध्यान में रखना हो कि when two और more reactants combine, combine to form, to form a single product, to form a single product, तो इस चीज को हम लोग बोलेंगे कॉम्पोजिशन, सॉरी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है।
मतलब क्या हो रहा है? समझने की कोशिश करो। मैं बार बार पूरा नहीं लिखाऊँगा क्योंकि लिखने में भी टाइम वेस्ट और एनर्जी वेस्ट होता है। तो यहाँ पे जब दो या फिर दो से ज़्यादा रिएक्टेंट्स कंबाइन होते हैं, क्योंकि नाम में कंबाइनेशन रिएक्शन है, कॉम्बिनेशन मतलब क्या होता है? कंबाइन करना, ठीक है ना? एक को दूसरे के साथ कंबाइन कर दो, बन जाएगा तीसरा चीज़। तो यहाँ पे जब दो या फिर दो से ज़्यादा रिएक्टेंट्स कंबाइन हो रहे हैं और उसके वजह से सिर्फ़ एक प्रोडक्ट बन रहा है, उस रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन। एग्जांपल यहाँ पे लिखूँगा, जैसे कि यहाँ पे NH3, इसको हम लोग बोलते हैं अमोनिया। क्या बोलते हैं? NH3 को अमोनिया बोलते हैं। समझ लो ये गैस के फॉर्म में है। इसके साथ मैं रिएक्ट कर रहा हूँ हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो कि अगेन गैस फॉर्म में है, ठीक है ना, HCl बोलते हैं। तो अमोनिया और HCl जब आपस में रिएक्ट करेंगे तो ये बनेगा दोस्तों NH4Cl। इसको बोलते हैं हम लोग अमोनियम क्लोराइड। क्या बोलते हैं दोस्तों? इसको हम लोग बोलते हैं अमोनियम क्लोराइड, और ये बनता है सॉलिड फॉर्म में, ठीक है। ये आपका क्या है? अमोनिया। ये आपका क्या है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड। रिएक्शन हो रहा है उसका, एरो डाल दिया मैंने, इसका मतलब क्या है? रिएक्शन हो रहा है, जिसके वजह से ये क्या बन गया? अमोनियम क्लोराइड। अब यहाँ पे थोड़ा सा वापस से ध्यान दो कि मैंने जैसे बोला था according to this definition combination process का मतलब क्या होता है कि जब दो रिएक्टेंट आपस में कंबाइन हो रहे हैं जिसकी वजह से सिर्फ एक प्रोडक्ट बन रहा है। तो यहाँ पे दो रिएक्टेंट कौन कौन के, एक अमोनिया, ये एक रिएक्टेंट है, दूसरा हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये एक रिएक्टेंट है, दोनों मिलकर कंबाइन कर देंगे तो क्या बन जाएगा? अमोनियम क्लोराइड, जो कि अकेला प्रोडक्ट है। तो इस टाइप का जब रिएक्शन होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन। क्या बोलेंगे दोस्तों? कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलेंगे, ठीक है। इसका एक और एग्जांपल अगर मैं कराना चाहूँ तो देख सकते हो, जैसे कि दो मॉलिक्यूल्स ऑफ मैंने मैग्नीशियम ले लिया, टू एम जी, ठीक है, दो मैग्नीशियम ले लिया और साथ में ऑक्सीजन ले लिया, तो ये दोनों जब कंबाइन हो जाएँगे तो क्या बन जाएगा यहाँ पे? Two molecules of magnesium oxide बन गया। तो ये भी एक एग्जाम्पल है कॉम्बिनेशन रिएक्शन का। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कॉम्बिनेशन रिएक्शन मतलब क्या होता है आपको समझ में आ गया होगा। चलो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, इसको मिटा रहा हूं, ठीक है, लेते जाओ फटाफट से स्क्रीनशॉट, ठीक है। अभी दूसरा टाइप का रिएक्शन देखेंगे। ये हो गया पहला टाइप जिसका नाम है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। अब दूसरा टाइप का रिएक्शन है जिसको हम लोग बोलते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन। इसको रफ कर रहा हूं, चार रिएक्शन है इस प्रकार से, ये देख लो आपको पूरा हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, जैसे मैंने बोला क्या नाम है? डीकम्पोजिशन रिएक्शन। डीकम्पोजिशन रिएक्शन। अब ये डीकम्पोजिशन रिएक्शन मतलब क्या होता है, इसको भी थोड़ा देखते हैं हम लोग। नाम से कुछ समझ में आ रहा है क्या? डीकम्पोजिशन मतलब <clears throat> कंपोजिट हो रहा है, <clears throat> ठीक है, क्या हो रहा है? डीकम्पोजिट हो रहा है। मतलब डीकम्पोजिशन रिएक्शन में मतलब आपको डेफिनेशन पहले समझना पड़ेगा इसको कि अगर हमारा, ठीक है ना, ये एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें नॉर्मली क्या होता है कि अगर हमारा एक ही रिएक्टेंट है और उस रिएक्टेंट की वजह से दो प्रोडक्ट तैयार हो रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे डीकम्पोजिशन। जैसे पहला क्या था? कंबाइन, मतलब एक यहाँ पे रिएक्टेंट था, एक यहाँ पे रिएक्टेंट था, ये दोनों ने प्लस कर दिया, जिसकी वजह से हमें एक यहाँ पे प्रोडक्ट मिल गया, सिंगल प्रोडक्ट। लेकिन ये उसका उल्टा है, ये उसका क्या है, उल्टा है, मतलब यहाँ पे सिर्फ एक रिएक्टेंट है, वो एक रिएक्टेंट से दो प्रोडक्ट बनेंगे। समझ में आ रहा है? समझ में आ गया? डेफिनेशन लिखने की जरूरत है क्या? लिखा दूं, अगर आपको लगता है तो मैं लिखा दूंगा कि ये एक ऐसा केमिकल रिएक्शन है in which, in which two products, two products are formed using या फिर by, two products are formed by single reactant, by single reactant. ये इसका डेफिनेशन है, बहुत शॉर्ट में लिखा रहा हूं मैं, जो नॉर्मली देखा जाए ये सब आपको अपने, अ, जो डाइजेस्ट वगैरह फॉलो करोगे या फिर टेक्स्ट बुक देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसके लिए मैं ज्यादा लिखाता नहीं हूं, आप जानते हो हर चीज पहले से प्रेजेंट है आप लोग के पास, लेकिन कंसेप्चुअल नॉलेज बुक देख के अगर सब समझ जाते हैं तो टीचर्स की जरूरत नहीं होती ना, तो, तो सिर्फ किताबें लोग डायरेक्ट खरीद के लेके आते हैं और पढ़ लेते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये हम लोग कंसेप्ट बताने के लिए, आपको कंसेप्ट समझ में आ गया तो हर चीज का मतलब ऑटोमेटिकली समझ में आएगा। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या है? पहले वाले कॉम्बिनेशन रिएक्शन का उल्टा। कॉम्बिनेशन में क्या था, दो रिएक्टेंट मिलके सिंगल प्रोडक्ट बना रहे थे। यहां पे क्या है, दो प्रोडक्ट किससे बन रहे हैं, सिंगल रिएक्टेंट से बन रहा है। जैसे एग्जांपल यहां पे मैं कंसीडर करता हूं, समझ लो बहुत सिंपल सा, एक है कैल्शियम कार्बोनेट जिसको हम लोग बोलते हैं सी ए सी ओ थ्री। क्या है दोस्तों, ये कैल्शियम कार्बोनेट है, सॉलिड फॉर्म में ले लिया। इसमें क्या कर दिया, अगर हीट सप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा, ये वाला हमने पहले भी डिस्कस किया था, सी ए ओ, जो कि अगेन सॉलिड फॉर्म में मिल जाता है, और साथ ही में मिल जाएगा दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड जो कि गैस है, तो ऊपर निकल जाएगा। तो यहां पे आप जब नोटिस करोगे according to the definition, definition हमारा बोलता था सिंगल रिएक्टेंट से तो प्रोडक्ट बनने चाहिए, तो सिंगल रिएक्टेंट से क्या बन रहे हैं, ये सिंगल रिएक्टेंट है, अकेला है, कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट अकेला रिएक्टेंट है, ये रिएक्शन जब करेगा तो दो चीज बन गया, उसके वजह से दो प्रोडक्ट बन गए, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन बोलते हैं। एक और एग्जांपल अगर मैं बताने की कोशिश करूं तो समझ लो यहां पे कि <coughs> हमारा एक शुगर मॉलिक्यूल है जिसको हम लोग बोलते हैं C twelve, C twelve H twenty two, C twelve H twenty two और ओ इलेवन। ये क्या है मेरा, ये क्या है मेरा शुगर मॉलिक्यूल, इसको हम लोग बोलते हैं शुगर मॉलिक्यूल। ये जब रिएक्ट करेगा, शुगर मॉलिक्यूल जब रिएक्शन में जाएगा तो इससे हमें 12 कार्बन मिलेंगे, प्लस इसमें हम लोग को 11, अ, आपका वाटर मॉलिक्यूल्स मिल जाएगा, 11 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर मिल जाएगा। ठीक है, मतलब यहां पे भी आपका शुगर जो है वो अकेला सिंगल रिएक्टेंट है जिसकी वजह से दो प्रोडक्ट मिल गए, ये तो 12 कार्बन मिल गया, दूसरा 11 पानी मिल गया। समझ में आ गया? तो इस टाइप के रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज भी समझ में आ गया होगा। फटाफट से इसको स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि अभी हम लोग जाएंगे हमारे तीसरे टाइप के रिएक्शन के ऊपर एंड देखते हैं वो तीसरा रिएक्शन कौन सा है। ठीक है, चलो रफ कर लेते हैं इसको भी, आ जाते हैं थर्ड टॉपिक के ऊपर।
देखो अभी ध्यान से, क्लियर है, समझ लो हमारा थर्ड जो टाइप का केमिकल रिएक्शन जो है उसका नाम दोस्तों बहुत डिफिकल्ट भी है, बट बहुत सारे लोग कंफ्यूज ना हो इसके लिए ये जो आ, मतलब ये जो थर्ड जो टाइप है ना, इसको आपको याद रखने का एक मैं कंसेप्ट बताऊंगा। और इसी के उल्टा, इसी के उल्टा एक और टाइप है जो कि चौथा आएगा वो बताऊंगा, लेकिन इसका पहले नाम आप डिस्कस कर लो या फिर इसका नाम आपको याद रखना पड़ेगा, जिसका नाम है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। है सिंपल, लेकिन इसका नाम लोग भूल जाते हैं। मैंने अक्सर स्टूडेंट्स लोग से जब बातचीत की थी बहुत पहले, तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर दो तो याद हो जाता है, पहला वाला कॉम्बाइनेशन है, दूसरा वाला डिकम्पोजिशन है, लेकिन तीसरा वाला जो डिस्प्लेसमेंट है ये याद नहीं आता है। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ऐसा क्या है जो जनरली याद नहीं आता है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले डेफिनेशन लिखाता हूं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मतलब क्या होता है कि अगर कोई एक एलिमेंट, ठीक है ना, कोई एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट का टेक प्लेस कर देता है, मतलब एक जगह पे दूसरा आ गया। जैसे कि पहले कोई एक दूसरा इंसान टॉपर था, पहले एक लड़का था एक्स नाम का, वो टॉपर था, फिर उसने उसको क्या कर दिया, वाई नाम के एक लड़के ने रिप्लेस कर दिया, उसके जगह पे कौन आ गया टॉपर अभी वाई। मतलब हर बार एक्स टॉप करता था लेकिन इस बार वाई टॉप कर दिया, मतलब एक्स को वाई ने रिप्लेस कर दिया। तो अगर कोई भी एलिमेंट, ठीक है, एलिमेंट रिप्लेस, इसको मैं प्रॉपर वर्ड से लिखूंगा, if any element replace another element, ठीक है, then the reaction, then the reaction is called as the displacement reaction. ठीक है, लिखाने की जरूरत नहीं है उतना, वो आप लिख लोगे समझ जाओगे। ठीक है, जैसे कि आप जानते हो दोस्तों, मैं ज्यादा जो है ना टाइम इसमें मैं इस्तेमाल नहीं करता हूं, मैं चाहता हूं कम समय में आपको मैं कंसेप्चुअल नॉलेज दे दूं, जो कि मेरा मेन काम वही है। ठीक है ना, बाकी जो याद करने वाली डेफिनेशन वाली चीजें वो आपको समझ में आ जाएगा। मतलब समझो क्या है डिस्प्लेसमेंट का, कि अगर कोई एक एलिमेंट के जगह पे कोई दूसरा एलिमेंट आ जाए, रिप्लेस कर दे उसको, उसकी जगह को क्या कर दे, रिप्लेस कर दे, इसीलिए इसका नाम डिस्प्लेसमेंट है। डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, उसके प्लेस को हटा के दूसरा आ जाना, डिस्प्लेस कर देना, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ऐसे याद रखो। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे थे ना, मैंने बता रहा था आपको अभी, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि सर डिस्प्लेसमेंट याद नहीं रहता है। तो डिस्प्लेसमेंट याद रखने का बेस्ट तरीका है, नाम में ही देखो डिस्प्लेस, तो डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेस मतलब प्लेस का डिस होना, प्लेस का डिस होना मतलब इस प्रकार ऐसे याद रखना होता है, कुछ भी दिमाग लगा लो। तो डिस्प्लेसमेंट मतलब प्लेस का डिस्प्लेस हो रहा है, जगह आपस में चेंज हो रही है यहां पे, तो इस टाइप के रिएक्शन को डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलेंगे। कैसे आएगा रिएक्शन, कैसे आएगा, एक एग्जांपल बताता हूं, समझ लो कि समझ लो एक एग्जांपल है, अगेन वही वाला कॉपर वाला एग्जांपल लेता हूं, कॉपर सल्फेट वाला। Copper sulphate plus zinc gives क्या मिला था हमें, जिंक सल्फेट प्लस कॉपर। ये हमारा एग्जांपल था, इसमें जो भी एक्वेस वगैरह था वो लिख देना, एक्वेस ये सॉलिड था, ये भी एक्वेस था, ये सॉलिड था।
लिख दिया, ओके। अब यहाँ पे आपको क्या डिस्प्लेस हो रहा है इसको ध्यान से समझो। पहले यहाँ पे कॉपर सल्फेट था, Cu जो था वो SO4 के साथ था, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे SO4 के साथ कौन है, जिंक है। अच्छा सिला दिया तूने मेरे दोस्ती का, जिंक बोलेगा, ये कॉपर बोलेगा कि भाई सल्फेट तू तो मेरे साथ था, कॉपर और सल्फेट पहले साथ साथ थे, ठीक है ना, कॉपर और सल्फेट जो थे ये दोनों साथ साथ थे। फिर ये कॉपर जो है ना इसको बोला सल्फेट को, जा मैं तेरी दोस्ती तोड़ के जा रहा हूँ, और जो जिंक है ना, ठीक है, ये जो जिंक है ना इसके पास तू चले जा, मेरे को तू नहीं चाहिए। कॉपर क्या बोलेगा SO4 को कि जा तू मेरे लाइफ से चले जा भाई, मेरे को तू पसंद नहीं है, तू मेरे लाइफ से निकल जा। तो सल्फेट बेचारा क्या करेगा, ये अपने जगह छोड़ के जिंक के पास आएगा, क्योंकि जिंक बहुत दयालु था। जिंक ने बोला भाई तू चलेगा तो मेरे पास आ जा, मैं तेरे को तेरी दोस्ती एक्सेप्ट करता हूं, तो मेरे पास आता। तो जिंक के पास अब SO4 आ गया, सल्फेट आ गया, तो ये बन गया जिंक सल्फेट। यानी कि यहाँ पे आपका जिंक ने जगह बदल दिया, कॉपर के जगह पे खुद को रिप्लेस कर दिया। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक जगह रिप्लेस हो रहा है, कॉपर के जगह पे जिंक आ रहा है, कॉपर के जगह पे क्या आ रहा है, जिंक आ रहा है। तो अगर कोई भी एक एलिमेंट अपना जगह बदलता है, ध्यान रखना, बाकी कोई जगह नहीं बदल रहा है अपना, सिर्फ एक ही एलिमेंट अपना जगह बदल रहा है, बाकी कोई जगह नहीं बदल रहा है। देखो कॉपर के जगह पे जिंक आ गया, बाकी कॉपर अकेला हो गया तो कॉपर चला जाएगा अकेला, लेकिन जगह नहीं बदला उसने, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर सिर्फ एक एलिमेंट अपना जगह बदल रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। इसीलिए उस टाइप के रिएक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्लियर है, याद रहेगा ये चीज, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। अब चौथा भी करा देता हूं, ये हो गया तीसरा, समझ में आ गया। चौथा करा देता हूं, इसी का भाई भाई, इसी का भाई भाई चौथा रिएक्शन है, इसको बोलते हैं हम लोग डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है ना। ये बोला एक बार डिस्प्लेस करके मुझे मजा नहीं आया, वो बोलेगा मुझे एक और बार डिस्प्लेस करना है, तो ये बोलेगा ठीक है भाई तू ले ले, डबल डिस्प्लेसमेंट कर ले। <coughs> क्या बोलेगा, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। अब ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता क्या है इसको भी देख लो। अब जैसे कि यहाँ पे सिर्फ एक रिएक्शन में, मतलब ये पूरे एक रिएक्शन में सिर्फ एक ही एलिमेंट अपना जगह बदल रहा था, जिंक ने कॉपर का जगह रिप्लेस कर दिया और बना दिया जिंक सल्फेट, कॉपर बेचारा अकेला हो गया, चला गया वहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे एक और रिएक्शन है, समझ लो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिएक्शन पहले, AgNO3, जिसको हम लोग बोलते हैं सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है, ये भी एक्वेस फॉर्म में है। इसका रिएक्शन हो रहा है साथ में सोडियम हाइड्रो, अ, सोडियम, सोडियम क्लोराइड के साथ, जिसको हम लोग NaCl बोलते हैं, ठीक है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, NaCl बोलते हैं। इसके वजह से, रिएक्शन करने की वजह से हमें मिलता है दोस्तों सिल्वर क्लोराइड AgCl, जो कि व्हाइट कलर का होता है, ठीक है, ये हमें मिलता है। और साथ ही में, ठीक है, साथ ही में हमें मिलता है प्लस में सोडियम नाइट्रेट यानी NaNO3, जो कि अगेन क्या है दोस्तों, ये एक एक्वेस फॉर्म के हमें मिलता है। अब इसका मतलब क्या है, अब इसका मतलब क्या है इसको समझो। <coughs> ठीक है, इसका मतलब समझो। देखो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में दोनों में एक सिमिलैरिटी है। क्या सिमिलैरिटी है कि इसमें भी एलिमेंट्स अपनी जगह बदल रहे थे, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में इसमें भी एलिमेंट्स अपनी जगह बदल रहे थे, लेकिन सिर्फ एक एलिमेंट ने अपना जगह बदला कि कॉपर के जगह पे जिंक आ गया। लेकिन यहाँ पे दो दो लोग अपना जगह बदल रहे हैं, ठीक है ना। वो बोलेगा भाई एक जगह बदल रहा है तो मैं भी अपना जगह बदलूँगा, इसीलिए ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट था, सिर्फ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ये डबल डिस्प्लेसमेंट है। क्या हो रहा है यहाँ पे अगर आप ध्यान दोगे तो पहले Cl के साथ जो Cl है, क्लोराइन के साथ, क्लोरीन जो है, क्लोरीन के साथ कौन था, सोडियम था। लेकिन सोडियम क्या बोला, मुझे भाई तेरे साथ मजा नहीं आ रहा है, मेरे को तेरे साथ दोस्ती तोड़नी है। तो सोडियम ने दोस्ती तोड़ के किसके पास चला गया अभी, नाइट्राइट के पास। अब एजी भी था, अकेला बच गया ना, तो अकेला बच गया एजी, तो बोलेगा कि मैं चला जाता हूँ क्लोराइन के पास। तो एजी के साथ कौन चला गया अभी, क्लोराइन, तो बन गया AgCl। AgCl मतलब सिल्वर क्लोराइड, एजी का मतलब होता है सिल्वर, तो सिल्वर क्लोराइड मिल गया जो कि व्हाइट कलर का एक प्रेसिपिटेट होता है। देखो एरो नीचे की तरफ है, मतलब क्या है ये प्रेसिपिटेट है ना, नीचे जम जाता है, ठीक है ना, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट बन रहा है। और यहाँ पे सोडियम जो धोखा दिया था और किसके साथ चला गया था, यहाँ पे सोडियम, ये किसके साथ है, नाइट्रेट के साथ चला गया था, तो ये क्या बना दिया, सोडियम नाइट्रेट बना दिया, जो कि एक्वेस फॉर्म में बन गया। तो यहाँ पे दो दो लोग ने अपना जगह बदला, एक ने तो बदला लेकिन दूसरा उसको मजबूरी में बदलना पड़ा उसके साथ में, इसीलिए यहाँ पे रिएक्शन दो बार डिस्प्लेस कर रहा है अपनी जगह, अपनी जगह को दो बार डिस्प्लेस कर रहा है, दो एलिमेंट्स अपने अपने जगह को डिस्प्लेस कर रहे हैं, इसीलिए इसको हम लोग डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलो फटाफट से इसको स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम जाएँगे हमारे अगले टॉपिक के ऊपर, ठीक है। And I am so sorry for my voice because my voice is become so tough today. जैसे कि आप देख सकते हो मेरी आवाज बंद हो गई अभी टोटली, लेकिन मैं आज पूरा वन शॉट मैंने आपसे वादा किया है, <coughs> आपसे वन शॉट मैंने वादा किया है तो वन शॉट पूरा करके रहूंगा, ठीक है। मेरी तबीयत भी काफ़ी ख़राब थी, बीच में वॉइस तो इतनी ख़राब हो गई थी क्योंकि कंटिन्यूस हम वीडियोस बनाते हैं आपके लिए रोज, तो हमारी आवाज़, टीचर्स की आवाज़ बहुत क्रिटिकल होती है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा ख़राब होती है बीच बीच में। तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं इसको बीच में ब्रेक करूँ, ठीक है। जैसा कि आप देखे होंगे मेरा एक तरीका है कि मैं वीडियो कंटिन्यूस एक ही फ्लो में बनाता हूँ और मैं ये वीडियो भी कंटिन्यू फ्लो में बनाऊंगा, आप लोग के सामने मैं कैमरे पे बोल रहा हूँ, ये बात भी रिकॉर्ड हो जाएगी उसमें, ये जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। चलो थोड़ा सा ही बचा हुआ है, लास्ट के एक दो टॉपिक्स बचे हुए हैं, इसको हम लोग कंप्लीट कराएँगे, फिर आज का लेक्चर स्टॉप हो जाएगा। तो आप स्क्रीनशॉट ले लो। ये हो गया हमारा टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन यहाँ पे खत्म। जितने भी टाइप्स थे, चार टाइप के केमिकल रिएक्शन होते हैं, यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब इसको मैं मिटा रहा हूँ क्योंकि और दो टॉपिक बचे हुए मस्त एकदम बेहतरीन, उसको हम लोग आपको बताएँगे, ठीक है। ध्यान से देखना दोस्तों।
ठीक है, आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। जैसा मैंने बोला कि हमारा जो अगला टॉपिक है, ये दो ये टॉपिक बहुत बेहतरीन है, यूनिक भी है, काफी ज्यादा एग्जाम में पूछने के चांसेस भी है, ठीक है ना। छठा टॉपिक था, फिफ्थ, फिफ्थ था कि सिक्स था, जो भी था चलो जो लिख दो, ठीक है। एक टॉपिक का नाम है दोस्तों endothermic reaction, endothermic and exothermic reaction, endothermic and exothermic reaction, ठीक है। ध्यान से देखना, ठीक है, ध्यान से देखना। अभी थोड़ा मार्कर में इंक डाल देता हूं दोस्तों, मार्कर में इंक थोड़ा सा कम हो गया, ठीक है। ध्यान से देखना, ये टॉपिक बहुत ज्यादा सिंपल है, बस लोग फालतू का डरते हैं ये टॉपिक से, लेकिन बहुत ज्यादा सिंपल है। अगर आप ध्यान लगा के देखोगे तो आपको बहुत इजीली समझ में आएगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे एंडोथर्मिक का, एंडोथर्मिक का, एंडोथर्मिक रिएक्शन। एंडोथर्मिक रिएक्शन का एक छोटा सा रिएक्शन भी मैं लिखाना चाहूंगा यहाँ पे। समझ लो एक रिएक्शन है यहाँ पे एंडोथर्मिक का, यहाँ पे मैं लिख रहा हूं कि कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है ना, C S C O three calcium carbonate जो कि सॉलिड फॉर्म में, ठीक है ना, कैल्शियम कार्बोनेट सॉलिड फॉर्म में है। यहाँ पे एक एरो है, यहाँ पे एक एरो है, और यहाँ पे हमें मिल रहा है कैल्शियम ऑक्साइड जो कि सॉलिड फॉर्म में है, और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड मिल रहा है जो कि गैस फॉर्म में है। ये एक रिएक्शन है और इस रिएक्शन को बोलते हैं हम लोग एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो ऐसा क्या है इसमें, वो डेफिनेशन पहले समझ के लो। सबसे पहली बात, ये जो वर्ड मैंने लिखा हुआ है एंडोथर्मिक रिएक्शन, ये एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो रहा है, जिसमें हीट जो है वो लग रहा है। कहां लग रहा है आप बोलोगे, तो यहां पे लगा लो, एरो डाल दिया, एरो में ट्रायंगल डाल दिया, इसका मतलब यहां पे हीट लग रहा है, या फिर डायरेक्टली आप ऐसा भी लिख सकते हो इसको। कैसा लिखोगे, <clears throat> यहां पे एरो था, इसको आप ऐसा लिख सकते हो प्लस हीट, मतलब आपका कैल्शियम कार्बोनेट जो सॉलिड फॉर्म में था उसको मैंने हीट सप्लाई किया, तो ये रिएक्शन में हीट क्या हो रहा है, सप्लाई हो रहा है, मतलब एब्जॉर्ब हो रहा है ना, हीट लग रहा है। जैसे हम लोग खाना जब बनाते हैं तो हीट कुकर, जब कुकर में आप कोई चावल रखे हो पकने के लिए तो आपने गैस को चालू रखा है, मतलब आग लग रही है उसमें, हीट सप्लाई हो रहा है, हीट का यूटिलाइजेशन हो रहा है, हीट का एब्जॉर्प्शन हो रहा है, हीट को वो रिएक्शन में इन्वॉल्व हो रहा है। तो यहां पे हीट जब इन्वॉल्व हो रहा है, रिएक्ट कर रहा है, तो इस टाइप के रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे एंडोथर्मिक रिएक्शन, जिसमें हीट अंदर ही अंदर होता है, हीट एब्जॉर्ब होता है, तो उसको हम लोग एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। अब दूसरा भी करा देता हूं यहां पे, जिसका नाम है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। क्या बोलते हैं इसको, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब ये कौन सा टाइप का रिएक्शन है, इसको भी समझने की कोशिश करो। एक्सोथर्मिक रिएक्शन मतलब क्या होता है कि अगर कोई भी रिएक्शन में जिसमें हीट जो है बाहर निकल रहा है, हीट जो है वो बाहर निकल रहा है, उसको हम लोग एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलेंगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहां पे मैं लेता हूं कि कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको हम लोग बोलते हैं सॉलिड फॉर्म में कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है ना, लाइम होता है लाइम, उसमें हम लोग अगर पानी डाल दें, कैल्शियम ऑक्साइड मतलब चूना होता है, आपको पता होगा अगर, घर में चूना मारते हैं ना, चूना, उसको कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है ना। उसमें पानी मिला दो, पानी किसके फॉर्म में होगा, ऑब्वियसली लिक्विड के फॉर्म में होगा। तो जब ये रिएक्शन होता है तो हमें मिलता है दोस्तों कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। क्या मिलता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और साथ ही में दोस्तों ये एक्वस फॉर्म में होता है, और साथ ही में, साथ ही में हमें निकलता है हीट। तो इसका मैं बेस्ट एग्जांपल एक्सप्लेन करता हूं। बचपन में आपने, बचपन में क्या, आपका तो बचपन ही चल रहा है, तो आपने कभी नोटिस किया है क्या कि आपके घर में कभी चूने का काम होता है? कभी हमारे घर में चूना मारा जाता है ना, चूना, अभी तो शायद चूना बंद ही हो गया, अभी तो डिस्टेम्पर वगैरह आ गया, लेकिन मेरे को मेरा बचपन याद आता है वो टाइम में चूना होता था। तो ऐसे पाउडर जैसे लेके आते थे चूना, चूना ऐसा पाउडर लेके आते थे और उसको पानी में डाला जाता था। तो जो पाउडर जैसा चूना लेके आते थे उसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, जिसको लाइम कहते हैं, ठीक है। उसको जब पानी में डालेंगे हम लोग तो क्या होता था, पानी में मिलने के बाद वो पूरा एकदम चिपचिपा जैसा, मिट्टी जैसा, कैसा क्ले जैसा हो जाता है, वैसा बन जाता है, जिसको हम लोग कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं। क्या बनता है? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, और वही चूना बन जाता है आपका पानी जैसा, जिसको हम लोग पेंट करते हैं और चूना होता है। लेकिन साथ में मैंने हीट क्यों लिखा है यहाँ पे, यानी कि इस रिएक्शन में हीट जो है वो रिलीज हो रहा है। इसका मतलब ये है, अगर आप नोटिस करोगे, चूना लेके आ जाना थोड़ा मार्केट से खरीद के, ठीक है ना, हम लोग एक्सपेरिमेंट सीरीज स्टार्ट करेंगे, मैंने बताया था, ट्रस्ट मी, लेकिन हम लोग इतने बिजी हो गए कि हमने अभी तक स्टार्ट नहीं किया, लेकिन ट्रस्ट मी आपके वैकेशंस में हम स्टार्ट करेंगे, वैकेशंस में हम रोड पे निकलेंगे, कहीं पे भी जाएंगे, लेकिन आपके एक्सपेरिमेंट्स को स्टार्ट करेंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो समझ लो कैल्शियम ऑक्साइड में लूंगा, पानी में मिलाऊंगा, तो जैसे ही चूने को पानी में डालेंगे ना तो उसके अंदर से ना गरम गरम धुआं निकलने लगेगा। इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं उसमें से हीट निकल रहा है। और हाथ मत डालना गलती से, गलती से हाथ डाल दोगे हाथ जल जाएगा। तो don't ever try at home without any protection, याद रखना, ठीक है। तो हीट बाहर निकलता है। तो जब भी कोई रिएक्शन में हीट बाहर निकलता है, हीट निकल रहा है ना, प्लस हीट, प्लस हीट मतलब ये प्रोडक्ट है, ये बन रहा है, तो हीट क्या हो रहा है, निकल रहा है, बन रहा है ना, ठीक है। हीट क्या हो गया, निकल रहा है। तो जब हीट बाहर निकल रहा है तो उसको बोलेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सो मतलब बाहर, एंडो मतलब अंदर। तो यहां पे हीट लगता है, हीट अंदर ही है, हीट का यूटिलाइजेशन हो रहा है, तो इसके लिए इसको एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। यहां पे हीट बाहर निकल रहा है, इसके लिए इसको एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। क्लियर है, याद रहेगा दोस्तों। बहुत बेहतरीन टॉपिक था, उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। छोटा मोटा टॉपिक्स बचा हुआ है इस चैप्टर का, वो भी फटाफट देख लेते हैं एंड खत्म कर देंगे इस चैप्टर को, ठीक है। मैं इसको रफ कर रहा हूं, आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाओ, ठीक है, ले लो स्क्रीनशॉट, रफ कर लेते हैं हम लोग, जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा that is factors affecting the rate of chemical equation या फिर केमिकल रिएक्शन। ठीक है, टॉपिक नंबर कितना था दोस्तों, टॉपिक नंबर हमारा सिक्स था, ठीक है ना, सिक्स था, जो भी था, सेवन था, चलो चलो मैं लिख लेता हूँ सेवन, समझ लो टॉपिक नंबर सेवन है और टॉपिक का नाम है factors affecting the rate, the rate of chemical reaction. मतलब एक केमिकल रिएक्शन हो रहा है, उसमें कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो उसको रेट को, मतलब रेट मतलब क्या होता है, कितना स्पीड से उसके फैक्ट, उसके रेट को अफेक्ट करते हैं। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं, वन बाय वन बता देता हूं। तो सबसे पहला जो फैक्टर है वो है दोस्तों नेचर ऑफ रिएक्टेंट। पहले मैं लिख लेता हूं जितने भी हैं उसको मैं शॉर्ट में एक्सप्लेन करूंगा, बहुत ज्यादा एग्जाम में नहीं पूछता है, लेकिन आपको याद रखना चाहिए, ठीक है ना। ये डाइजेस्ट वगैरह में इसका प्रॉपर आंसर मिल जाता है, आप लर्न कर सकते हो वहां से, लेकिन मैं इसका मतलब समझा देता हूं, ठीक है। तो पहला है nature of reactants, nature of reactants. दूसरा है दोस्तों यहां पे size of the particle, size of particles of reactants, ठीक है। तीसरा है, इसको मैं एक्सप्लेन भी करूंगा, टेंशन मत लो। तीसरा है concentration of reactants, concentration of reactants, ठीक है। चौथा है यहां पे टेम्परेचर ऑफ रिएक्शन, चौथा है टेम्परेचर ऑफ रिएक्शन, ठीक है। और पांचवा है वो है कैटलिस्ट, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आपके फैक्टर्स है। तो सबसे पहला फैक्टर क्या है, नेचर ऑफ रिएक्टेंट। इसको समझने की कोशिश करो। देखो रिएक्टेंट्स क्या होता है, जैसे मैंने बोला लेफ्ट साइड में जो चीज रिएक्ट करता है उसको रिएक्टेंट्स बोलते हैं। तो उसका नेचर कैसा है, सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, ये सब चीज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो रिएक्शन होगा कि नहीं होगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे रिएक्शन होते हैं जिसमें रिएक्टेंट्स का नेचर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो what will be the nature, that is solid, it will be, it will be liquid और in, it will be in gaseous form, that will be the matter. That's why nature of the reactant is the most important factor. तो इसको आप देख लेना, क्लियर है, इतना समझ में आ गया। साइज ऑफ पार्टिकल कैसे मैटर करेगा? अब जैसे कि कोई रिएक्टेंट है जिसमें बड़े-बड़े पार्टिकल्स के साइज है, तो बड़ा पार्टिकल्स रहेगा तो रिएक्शन करने में उतना ही टाइम लेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। और छोटे-छोटे पार्टिकल्स रहेंगे तो उतना फास्ट रिएक्शन होगा। तो इस तरीके से साइज ऑफ रिएक्टेंट्स का पार्टिकल भी मैटर करता है, ठीक है। तीसरा है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। कॉन्सेंट्रेशन का मतलब क्या होता है कि कितना उसके अंदर, मतलब कितना सॉल्यूशन के अंदर कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है। जैसे कि समझ लो कि आपका ये एक ग्लास पानी है, क्या है, एक ग्लास पानी है, आप क्या कर रहे हो, इसमें बहुत सारे शक्कर डाल रहे हो, बहुत सारा शक्कर डाल रहे हो, बहुत सारा शक्कर डाल रहे हो। इमेजिन करो एक ग्लास पानी ले लो घर पे जाके, एक ग्लास पानी ले लो, उसके अंदर एक चम्मच शक्कर डालो, घोलो, घुल जाएगा, ठीक है, घुल जाएगा। उसके अंदर दूसरा चम्मच शक्कर डालो, घुल जाएगा, तीसरा डालो, घुल जाएगा, चौथा डालो, घुल जाएगा, पांचवा डालो, घुल जाएगा, छठा डालो, घुल जाएगा। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि वो एक ग्लास पानी में आप और शक्कर अब डालोगे, कितना भी घुमा लो, पूरे दिन भर बैठ के घुमा लो, तो भी उसके अंदर शक्कर डिसॉल्व नहीं होगा, शक्कर घुलेगा नहीं उसके अंदर। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि अब उसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो गया। तो कॉन्सेंट्रेशन का मतलब होता है कि कितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट, मतलब कोई चीज जब डाली हुई है पानी के अंदर तो कितना ज्यादा डाली हुई है, कम डाली हुई है मतलब उसका कॉन्सेंट्रेशन कम है, ज्यादा डाली हुई है मतलब उसका कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है। तो उसी प्रकार यहां पे जो रिएक्टेंट्स है उस चीज का कॉन्सेंट्रेशन कितना है, जैसे कि अगर आप, मैं ले रहा हूं, जैसे कि कॉपर सल्फेट तो कॉपर सल्फेट कितना एक्वेस है, कितना उसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट करता है, कितना कम है वो भी फैक्टर बहुत जरूरी है, ठीक है। फिर टेम्परेचर, जैसे हमने देखा था बहुत सारे, अ, एरो के ऊपर ऐसे टेम्परेचर लिखा था 60 डिग्री सेल्सियस, मतलब कितना टेम्परेचर है। कोई कोई सुटेबल टेम्परेचर की जरूरत होती है, अगर आप कोई भी टेम्परेचर पे रिएक्ट करोगे तो वो रिएक्ट नहीं करेगा, तो एक सुटेबल टेम्परेचर की जरूरत होती है। अगर वो सुटेबल टेम्परेचर उसको मिल रहा है रिएक्शन में तो ही वो रिएक्ट करेगा और वही अच्छा होता है हमारे केमिकल रिएक्शन के लिए। और पांचवा है कैटलिस्ट, तो कैटलिस्ट भी डालना जरूरी है। जैसे हमने देखा था वेजिटेबल ऑयल को अगर हमें वनस्पति घी में कन्वर्ट करना है तो हमें उसको 60 डिग्री सेल्सियस पे रखना होता है और नीचे निकेल करके एक कैटलिस्ट होता है, वो कैटलिस्ट को डालना पड़ता है, तब जाके वो केमिकल रिएक्शन फास्ट होगा और वो वेजिटेबल ऑयल को आपके वनस्पति घी में कन्वर्ट कर पाएगा, ठीक है। तो ये कुछ फैक्टर्स थे, ये आपको याद रखना है, याद रहेगा, क्लियर है। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा और इसको अच्छे से पढ़ भी लेना, एग्जाम में पूछने के चांसेस भी हो सकते हैं इस चीज के, क्लियर है, याद रहेगा। और चलते हैं हमारे आज के आखिरी टॉपिक, छोटा सा टॉपिक है, बहुत बेहतरीन और सिंपल सा टॉपिक है, जिसका नाम है दोस्तों करोजन। तो इसको मैं मिटा देता हूं सबसे पहले, स्क्रीनशॉट ले लिया आपने। चलिए करोजन देख लेते हैं हम लोग और इस चैप्टर को कंप्लीट कर देंगे। देखो ध्यान से, करोजन क्या है, लास्ट टॉपिक, एक टॉपिक समझ लो, करोजन, ठीक है। करोजन का मतलब बेसिक क्या होता है, जंग लगना। जैसे आपने देखा होगा लोहा, लोखंड जो होता है आपका, आयरन जो होता है, उसके अंदर क्या हो जाता है, जंग लग जाता है। उसको एक प्रॉपर तरीके से देखा जाए तो रस्टिंग कहते हैं। जब लोखंड के अंदर जंग लगता है तो उसको हम लोग बोलते हैं रस्टिंग। तो होता क्या है कि आयरन जो होता है वो क्या होता है, फेरस होता है, ठीक है ना, फेरस होता है, तो उसके साथ पानी रिएक्ट कर लेता है तो क्या बन जाता है दोस्तों, फेरस ऑक्साइड बन जाता है, F E two O three, खत्म, ठीक है, F E two O three और इसमें साथ में पानी होता है एच टू ओ, तो ये क्या होता है, रस्ट होता है। और यही चीज को हम लोग बोलते हैं करोजन। किसी भी चीज में करोजन हो सकता है, जिंक में भी करोजन हो सकता है, माफ करना, आ, आपके कोई भी एलिमेंट्स में, आ, करोजन हो सकता है। तो उसको इंप्रूव करने के लिए बहुत सारे टेक्निक्स होते हैं, जैसे जिंक का कोटिंग लगाते हैं, गैल्वेनाइजिंग टेक्निक, ऐसे बहुत सारे इंडस्ट्रीज में होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखना है। ज्यादा जानकारी के लिए आप बहुत अच्छी तरीके से इसको स्टडी कर लेना, बाकी आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूँ करोजन भी आपको समझ आ गया होगा। तो इसी के साथ <clears throat> हमारा ये जो चैप्टर है वन शॉट तरीके से हो गया है टोटली 100% कंप्लीट। जितने भी टॉपिक्स थे, जो जो टॉपिक्स आपके एग्जाम में पूछने के चांसेस है, ऑलमोस्ट 95% टॉपिक जो इस चैप्टर में थे, हर टॉपिक्स को आज वापस से रिपीट करवाया, रिवीजन कराया, वो भी घुस घुस के अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज बताया है, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इतना जो मेहनत किया है मैंने, गला तो अभी थोड़ा सा वापस से ठीक हो रहा है, अब बीच में तो बहुत ब्लॉक हो गया था, अभी तो आवाज़ अच्छे से निकल रहा है, लेकिन जो ये स्ट्रगल हम कर रहे हैं ये किसके लिए कर रहे हैं, सिर्फ आप लोग के लिए कर रहे हैं दोस्तों, और किसी के लिए नहीं कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि हमने तो ऑलरेडी हमारा सिलेबस कंप्लीट कर दिया ऑलरेडी, हम चाहते तो हम रेस्ट कर सकते थे, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आपको मैं रिविजन भी दूं ताकि आप रिवीजन देख के और अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लो। जो टॉपिक आपने पहले पढ़ लिया है या फिर नहीं भी पढ़ा है तो भी आप ये वन शॉट देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, इसलिए हम ये प्रोवाइड कर रहे हैं। तो प्लीज बहुत अच्छी तरीके से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई करते रहो, कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहो और अपने बोर्ड एग्जाम में जितना अच्छे मार्क्स आप लेकर आ सकते हो उतना लेके आओ। और उससे भी ज्यादा जरूरी चीज है कि आपका दिमाग ये सब चीज़ घुसना चाहिए। कंसेप्चुअल नॉलेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी मार्क्स से। आपके पास नॉलेज रहेगा तो वो आपको लाइफ टाइम तक काम आएगा। समझ में आ रहा है? तो अच्छे से पढ़ाई करते रहो, अच्छे से हेल्दी रहो, ध्यान दो अपने आप को। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज़ अपनी राय और सजेशंस हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों एंड शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों के साथ। शेयर करो, दसवीं के स्टूडेंट्स प्लीज जो भी बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उनको ये शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी पता चल जाए कि हम रेगुलर बेसिस पे वन शॉट वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। मैथ्स का तो पूरा मैथ्स वन का हमारा वन शॉट कंप्लीट हो गया, जितने भी चैप्टर्स आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं वो पूरा मैथ्स वन हमने कंप्लीट कर दिया। मैथ्स टू के भी एक ही चैप्टर बाकी है, वो भी कंप्लीट हो जाएगा। साइंस वन पे हम लोग पहुंचे गए तीसरा चैप्टर, और आने वाले चैप्टर्स भी कंटिन्यूस रोज बनाएंगे तो वो भी दस दिनों के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो बने रहना हमारे साथ। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.